Hello hello, sound check, sound check. Yes, good evening नालायको, गुड इवनिंग, गुड आफ्टरनून चल रहा है क्या अभी? पता नहीं चल रहा है। कभी तुम लोग दोपहर मिलते हो, कभी शाम मिलते हो, कुछ काम नहीं की जिंदगी तुम लोगों को, कभी भी आके बैठ जाते हो। शाम में देखा तो तुम ही लोग रहते हो, दोपहर देखा तो तुम ही लोग रहते हो। कुछ नए बच्चे भेजे जाओ तुम नए बच्चे उठा, ठीक है ना? हाँ? चलो तो take two, good afternoon, good afternoon, ठीक है, चलो शुभ दोपहर। हाँ। पी ले, पी ले, कोई दिक्कत नहीं तो। ओके रेडी सब लोग? चले। इधर वाला आज ज्ञान क्या मतलब आज क्या एकदम नहीं, सब ऐसा सब हाँ? नहीं वैसे भी मतलब वो अभी लेक्चर यूट्यूब पे आ रहे हैं ना, क्या दिक्कत है, वो वैसे भी नहीं बैठेंगे। नहीं समझ में मतलब इधर वाले लोग ऐसा क्या प्रॉब्लम है इनको, क्या तुम्हारा दोस्त सब? हाँ पक्का एक के ऊपर सब लोग देने क्या क्या? देखो देखो देखो, कुछ तो पता उसको, ठीक है ना। हाँ ये कौन बोल रहा है happy birthday sir? Same to मेरे भाई, same to, same to, very good. Gift भेज देना बेटा, ठीक है ना। हाँ चलिए, वन सेकेंड, गुड आफ्टरनून, शुभ दोपहर। यस सभी अपन टॉपिक पढ़ने वाले चैप्टर नंबर 8 जिसका नाम है Corporate financial reporting. ओके बेटा, इस चैप्टर में आपको मैं मिलाऊंगा ईवा, एमवा, एसवा, ठीक है ना। बहुत और लोगों से मिलेंगे आप लोग, ठीक है ना। हाँ यस, ओके ओके, सुनो बेटा, तो ऐसा है इतना सुनो। अब ये जो चैप्टर बेटा है, जो चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, सुनिए। इस चैप्टर में जो कॉन्सेप्ट है, चैप्टर बेटा 8 में जो कॉन्सेप्ट है, ईवा, एमवा और एसवा, ये बेटा कंसेप्ट है अगेन बच्चों चैप्टर नंबर 22 मेथड्स ऑफ वैल्यूएशन में। जब चैप्टर बच्चों 22 पढ़ा मेथड वैल्यूएशन, तो मैंने बोला था ये सब चीजें बेटा चैप्टर 22 में भी वहां पे यूज हो रही है।
अगेन बच्चों ये सब बातें बच्चों एफएम में भी काम में आएगी। ओके बेटा, एफएम में चैप्टर है सिक्योरिटी एनालिसिस, उसमें भी इसका पार्ट है। एफएम का जो चैप्टर 1 है इंट्रोडक्शन टू फाइनेंशियल मैनेजमेंट, उसमें भी इसका पार्ट है। तो ये बड़ा कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आगे बहुत जगह पे अपने को काम आएगी, भले CMA हो या एफएम, भले ये चैप्टर बेटा भले CMA का है, भले CMA और एफएम दोनों भी पेपर में इसमें क्वेश्चन बन सकते हैं। ठीक है, चलिए तो can I start the lecture? क्या हो गया? नहीं तो भी पढ़ाऊंगा बेटा मैं, ठीक है ना। हाँ चलो शुरू करने पहले जो अच्छा ऑनलाइन नालायक हो, एक काम करो, क्या हाँ हाँ। नहीं नहीं वो मेरा स्टाइल नहीं है। हाँ। चलो क्या हो गया, क्या है ये, ऐसे क्या ऐसे लाइक करा, सबस्क्राईब करा, कमेंट करा आणि वरच्या घंटीला दाबा, ठीक है ना। यस, हाँ हाँ हाँ, बाद में, बाद में दिखा, बाद में दिखा मुझे, ठीक है ना। चलो सर ओके शुरू कर लेते हैं सर। ओके हाँ, तो सर देखिए, हाँ अभी सुनो सुनो मुझे पढ़ाने दो अभी, चलो अभी बिना टाइम पास के। सर चैप्टर का नाम क्या है sir? Corporate financial reporting. Sir मैं चैप्टर थीम बता रहा हूँ। फाइनेंशियल नाम में क्या लिखा है? Financial reporting. जैसे रिपोर्टिंग करना मतलब क्या है? लोगों तक चीजें पहुंचाना। ओके बेटा, देखो बेटा, कंपनी पूरे साल में, कंपनी पूरे साल में जो काम करती है लोगों तक वो काम पहुंचाना पड़ेगा। बेटा कंपनी पूरे साल में कितना खर्चा कर रही है, कितना इनकम कर रही है, ये लोगों तक पहुंचाने के लिए कंपनी बनाती है profit and loss account. Sir company पूरे साल में क्या एसेट एक्वायर किए, कंपनी का एसेट कितना है, कितना लाइबिलिटी, उनका पोजीशन क्या है, ये बताने के लिए कंपनी बनाती है बैलेंस शीट। हमने इसे चैप्टर नंबर 2 पढ़ा था। चैप्टर नंबर 2 में हमने देखा था सर, चैप्टर 2 में हमने देखा था how to prepare balance sheet and income statement, जिसके जरिए कंपनी अपना जो फाइनेंशियल डेटा है वो लोगों तक रिपोर्ट कर सकती है, पहुंचा सकती है। सर हमने चैप्टर पढ़ा था cash flow statement. Cash flow statement, उस चैप्टर में हम देखा था सर कैश फ्लो स्टेटमेंट बना के आप कैश की पोजीशन आप लोगों तक पहुंचा सकते हो। बोलो हाँ या ना सर? ओके सर, अब देखिए ये तो क्लियर है, cash flow, balance sheet, income statement. Sir cash flow, balance sheet और इनकम स्टेटमेंट ये सारे के सारे हमारे कौन है सर? ये सारे के सारे हमारे कौन है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट के। सर जी फाइनेंशियल स्टेटमेंट के जरिए, इनके जरिए आप लोग, इनके जरिए आप लोग लोगों तक पता है क्या रिपोर्टिंग कर सकते हो। बट ये जो तरीके थे ना बेटा जी, ये सारे ओल्ड फैशन तरीके थे, इनसे रिपोर्टिंग प्रॉपर नहीं हो रहा था।
तो यहाँ पे लोगों तक रिपोर्टिंग करने के लिए, लोगों तक अपनी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन पहुंचाने के लिए कुछ एडवांस तरीकों की जरूरत महसूस होने लगी। तो इस चैप्टर में हम उसी के बारे में पढ़ने वाले हैं। ओके बेटा जी, इस चैप्टर में बेसिकली क्या पढ़ने वाले हैं कि financial reporting करने के, फाइनेंशियल डेटा लोगों तक पहुंचाने के एडवांस तरीके। समझा बेटा? Balance sheet, PNL, cash flow, all are the old method. यहां पे पढ़ना एडवांस तरीके। बेटा पहले बता रहा हूं, यहां पे रिपोर्टिंग के जो तरीके, ये तरीके यूज करना किसी भी कंपनी के लिए मैंडेटरी नहीं है। As per companies act, balance sheet, PNL, cash flow बनाना mandatory, but these are the not mandatory thing, these are the optional thing. But इससे कंपनी के बारे में समझना लोगों को क्या मिलेगी, हेल्प मिलेगी। सर इस चैप्टर में हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे वैस। वैस मतलब वैल्यू एडेड स्टेटमेंट। नेक्स्ट पढ़ेंगे हम लोग ईवा। ईवा मतलब इकोनॉमिक वैल्यू एडेड। सर उस बार ओके, इस बार देखो सर, उसका देखो सर हम लोग पढ़ने वाले बेटा जी, दैट इज हम पढ़ेंगे एमवा, मार्केट वैल्यू एडेड। फिर हम पढ़ेंगे सर एसवा, मतलब शेयर होल्डर वैल्यू एडेड। सर इसमें से देखिए, अभी हम लोग सबसे पहले शुरू करेंगे, हम सबसे पहले हम शुरू करेंगे about first method of corporate reporting, जिसका नाम है सर जी ईवा। क्या सर जी? ईवा। बस मुझे बताइए, आप सबको एफएम में से कॉस्ट ऑफ कैपिटल सबको आता है क्या बेटा? इस चैप्टर के बेटा आपको कॉस्ट ऑफ कैपिटल का बेसिक नॉलेज होना चाहिए। अब मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं फर्स्ट मेथड, जिसका नाम है ईवा। ओके सर, ईवा का सर लॉन्ग फॉर्म होता है okay economic value added. Sir EVA कौन है सर? Economic value added. चलो सर पहले समझते हैं what is the concept of EVA, ध्यान समझना। सुनिए सर, नॉर्मली क्या होता है, अगर किसी भी कंपनी को बताना है अपने इस साल की फाइनेंशियल पोजीशन क्या है, तो उसके लिए कंपनी बनाती है profit and loss account. Sir P and L account में क्या होता है, सारे खर्चे क्या करोगे डेबिट, इनकम क्या करोगे क्रेडिट, इनकम से क्या लेस करोगे एक्सपेंस, इनकम से क्या लेस करोगे एक्सपेंस, आपको क्या मिलेगा प्रॉफिट, आपको क्या नेट प्रॉफिट, उस प्रॉफिट में से क्या पे करोगे टैक्स, क्या मिलेगा पैट, क्या मिलेगा पैट। हमको लगता था कि सब मान लो अगर किसी कंपनी को पैट मिल रहा है, पैट मतलब प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। मान लीजिए दो कंपनी है, कंपनी ए और कंपनी बी, मुझे दोनों को जज करने का है। ओके बच्चों, मान लीजिए कंपनी ए का, कंपनी का PAT profit after tax, sir company A का पैट है 10 लाख, सर कंपनी ए का पैट कितना सर जी? 10 लाख, और वही सर कंपनी बी का पैट है 20 लाख। बोलो बच्चा लोग, कंपनी ए का पैट कितना है? 10 लाख, वही बच्चों कंपनी बी का पैट कितना आ रहा है? 20 लाख। बोलो हाँ या ना। ए का पैट पता है 10 लाख, सर बी का पैट कितना है सर जी? 20 लाख। पक्का सर? सर ये दोनों का हमें क्या पता सर जी? पैट। आप बताइए कौन सी कंपनी अच्छी, ए या फिर बी? ए या फिर बी, कौन सी कंपनी अच्छी है? बी क्यों? जिसका पैट क्या हो रहा है ज्यादा, profit after tax. Sir company B after tax ज्यादा प्रॉफिट कमा रहे, तो आप बोला कंपनी बी क्या है? अच्छी कंपनी। पर ऐसा नहीं बेटा जी। सर पहले क्या बोलते थे, जिसका पैट ज्यादा है, जो कंपनी ज्यादा प्रॉफिट कमा रहे वो कंपनी क्या है? अच्छी। पर ईवा बोलता है नहीं सर, ईवा बोलता है नहीं सर, तुम प्रॉफिट के ऊपर कंपनी को जज मत करना। अगर तुम्हें कंपनी को जज करना है, अगर तुम्हें कंपनी को जज करना है, आप जज करो on the basis of economic value addition. तुम जज करो on the basis of economic value addition. Eva क्या बोलता है, जिस कंपनी में इकोनॉमिकली ज्यादा वैल्यू एडिशन हो रहा है, सर जिस कंपनी में इकोनॉमिकली ज्यादा वैल्यू एडिशन हो रहा है वो कंपनी क्या है? अच्छी है। बोला हाँ या ना। जिस कंपनी में इकोनॉमिकली ज्यादा वैल्यू एडिशन हो रहा है वो कंपनी अच्छी है, और जिस कंपनी में इकोनॉमिक वैल्यू एडिशन कम हो रहा है वो कंपनी क्या है? बुरी है। ओके बेटा, इकोनॉमिक वैल्यू एडिशन मतलब क्या है? ईवा। जिसका ईवा क्या है? अच्छा, वो कंपनी क्या है? अच्छी। जिसका ईवा क्या है? बुरा, वो कंपनी क्या है? बुरी। हम ये क्या क्या चल रहा है, ये ईवा ईवा क्या होता है? ओके, मतलब भाई ये ईवा क्या होता है? आप बोल रहे हो सर इकोनॉमिक वैल्यू एडिशन अच्छा होना चाहिए, पर what is the meaning of economic value addition? अब समझ लेंगे मीनिंग। देखो कंपनी हर साल प्रॉफिट कमाती है सर, कंपनी हर साल जो प्रॉफिट कमाती है इससे हम लोग बोलते हैं net operating profit after tax. क्या बोलते हैं इससे? बोलते हैं नो पैट। क्या बोलते हैं? Net operating profit after tax. No PAT मतलब net operating profit after tax. Tax देने के बाद में आपने प्रॉफिट कमाया सर, टैक्स देने के बाद में आपने क्या कमाया? प्रॉफिट। बट सर आपने प्रॉफिट कमाने से आपकी जिम्मेदारी खत्म नहीं होती है। ये कौन है आपका? ऑपरेटिंग प्रॉफिट। ये कौन है? ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। अरे बच्चों बिजनेस के ऑपरेशन से प्रॉफिट तो कमा लोगे, बट सब बिजनेस चलाने के लिए पैसा मांगता है, बिजनेस चलाने के लिए फाइनेंस रेज करना पड़ता है, हाँ या ना? सब बिजनेस चलाने के लिए आपने कहीं से फाइनेंस रेज किया होगा। अरे आपकी कंपनी को चलाने के लिए आपने हो सकता है कि इक्विटी शेयर से फंड रेज किया होगा, हो सकता है कि आपने कंपनी चलाने के लिए आपने प्रीफरेंस शेयर से फंड रेज किया होगा, हो सकता है आपने कंपनी चलाने के लिए बैंक से लोन लिया होगा, हो सकता है आपने कंपनी चलाने के लिए डिबेंचर होल्डर से पैसा लिया होगा। समझा क्या? इन सबसे आपने क्या किया? फाइनेंस रेज किया। डोंट यू थिंक ये आपकी जिम्मेदारी है कि जिन लोगों ने आपको फाइनेंस प्रोवाइड किया, डोंट यू थिंक कि आपकी जिम्मेदारी है कि जिन लोगों ने आपको फाइनेंस प्रोवाइड किया उनको उनका पैसा रिपे करना चाहिए? तो सर आप लोग इक्विटी को क्या दोगे? डिविडेंड। प्रीफरेंस को क्या दोगे? डिविडेंड। डिबेंचर क्या दोगे? इंटरेस्ट। और प्रीफरेंस को भी क्या दोगे? डिविडेंड। पक्का बेटा जी, बैंक लोन को क्या दोगे? इंटरेस्ट। तो जिन लोगों ने पैसा इन्वेस्ट किया, इक्विटी शेयर, प्लीज सुना मेरी बात, इक्विटी शेयर, प्रीफरेंस शेयर, इन सबने जो पैसा इन्वेस्ट किया, इससे हम लोग क्या बोलते हैं? कैपिटल एम्प्लॉयड। क्या बोलते हैं? इन सब लोगों ने जो कैपिटल एम्प्लॉय किया ना, इन सबने जो पैसा इन्वेस्ट किया, इन सबने जो पैसा इन्वेस्ट किया, इस कैपिटल एम्प्लॉयड के ऊपर हमें कुछ कॉस्ट पे करना पड़ेगा। इन सबको मिला के ऑन एन एवरेज जो कॉस्ट पे करना पड़ेगा वो क्या आता है? वैक। क्या होता है? नहीं समझा? अरे equity share, preference share, debenture, bank loan, इन सबसे पैसा रेज किया क्या? इससे पैसा रेज किया, इन सबसे आपने पैसा रेज किया बोलो, या इन सबने पैसा क्या किया? इन्वेस्ट, वो कौन है? Capital employed. उसके पीछे हमें कुछ देना पड़ेगा, cost of equity, cost of preference share, cost of debenture, सब मिला के ओवरऑल कॉस्ट क्या होता है? वैक। तो सबको मिला के जो कॉस्ट देना पड़ेगा इससे हम लोग क्या बोलते हैं? कॉस्ट ऑफ कैपिटल। क्या बोलते हैं? इन सबने मिला के जो पैसा इन्वेस्ट किया वो कौन है? कैपिटल। इन सबने मिला के जो इन्वेस्ट किया वो कौन है? कैपिटल। इस कैपिटल के पीछे जो देना पड़ेगा वो कौन है? Cost of capital. बोलो हाँ या ना? इन सबने मिला के जो इन्वेस्ट किया वो कौन है? कैपिटल। और उसके पीछे जो देना पड़ेगा वो क्या है? Cost of capital. तो बट ऑब्वियसली मान लो एक कंपनी, उसने इस साल आफ्टर टैक्स प्रॉफिट कमाया था 10 लाख, उस कंपनी ने इस साल आफ्टर टैक्स प्रॉफिट कमाया था 10 लाख, बोलो हाँ या ना? इस कंपनी ने जितना भी कैपिटल रेज किया था, जहां जहां से कैपिटल रेज किया, उन सबको भी कुछ देना पड़ेगा, वो कौन है? Cost of capital. मान लीजिए इन सबको दे रही है 8 लाख, 8 लाख कौन है? Cost of capital. प्रेफरेंस को डिविडेंड दो, इक्विटी को डिविडेंड दो, डिबेंचर को इंटरेस्ट दो, बैंक लोन को इंटरेस्ट, ये सारे कौन है आपके? Cost of capital. क्या ये कॉस्ट ऑफ कैपिटल देने के बाद भी कुछ बच रहा है क्या?
बोलो हाँ या ना। प्रॉफिट कितना कमाया था? 10 लाख। सब प्रॉफिट कमाया कितना था? 10 लाख। और ये सब कुछ देने के बाद में, सब कुछ देने के बाद में 8 लाख देने के बाद कुछ बच रहा है क्या? अगर कुछ बच रहा है तो क्या नहीं से हमारे कंपनी में कुछ इकोनॉमिक वैल्यू एडिशन हो रहा है, हमारे कंपनी में इकोनॉमिक वैल्यू एडिशन हो रहा है। सर इसका मैं एक छोटा सा दूसरा एग्जांपल दूंगा। मान लीजिए बेटा, मान लीजिए अगर तुम किसी बैंक के पास गए लोन लेने के लिए, तुम किसी बैंक के पास गए लोन लेने के लिए, तो कभी देखना अगर बैंक के पास लोन लेने के लिए, मान लो तुम सैलरी कमाते हो या तुम पहले पैसे कमाते हो, बैंक सबसे पहले चेक करेगी, बोलेगी भाई तुमको अगर लोन चाहिए, तुमको अगर लोन चाहिए पहले बार तुम्हारा इनकम स्टेटमेंट बताओ, तुम्हारी सैलरी कितनी है। चलो मान लीजिए, मान लीजिए आपको बैंक से लोन लेने का है, ठीक है ना, ओके, बैंक के पास गए, बैंक ने पूछा भाई सैलरी कितनी है, आप बैंक को बोलोगे भाई हमारी सैलरी है 50, सैलरी कितनी सर? 50,000। चलो बेटा वॉइस नहीं आ रहा है, वो थोड़ा सा बेटा क्या है ना, हम लोग तो पार्टी का डिस्कशन कर रहे थे, ठीक है ना, तो बच्चों ने सब पार्टी हम देते करके मतलब मत दो करके पार्टी, ठीक है ना, बोला तो खाना खा के आया मैं, ओके। हाँ? हाँ? अबे तुम देने वाले पार्टी मेरे को, ऐसा तुम बोल रहे हो और मैं बोला कि मैं खाना खा के आ चुका हूं, बने कि नहीं? ऐसा ही हुआ था, ऐसा ही बात हुआ था अपना, ठीक है ना, हाँ नको भूख नहीं है, चलो ठीक है ना, हाँ चलो सर ठीक है ना, अभी शुरू करते हैं, कंटिन्यू पढ़ाई करते हैं। सुनो सुनो, मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा था। मान लो बच्चों, मान लो अगर तुमको बैंक से लोन चाहिए, बैंक तुमको लोन चाहिए, बैंक पहले पूछते कि भाई तू लोन लेना वाला है, बैंक पहले पूछेगी भाई पहले बता ये लोन और रिपे का तुम्हारे औकात है क्या तुम्हारे? बोले क्या बात कर रहे हो, औकात निकाल रहे हो? बोलते हाँ भाई हमको औकात देखनी पड़ती है। बोलते ऐसे क्यों पूछ रहे हो? बैंक बोलते पहले मुझे बता तू कितना पैसे कमाता? बोलते महीने को मैं कमाता 50,000 रुपए। कितना कमाता? 50,000। तो बैंक बोलते निकाल तेरा स्टेटमेंट। मान लो 1 तारीख को आपके अकाउंट में सैलरी डेबिट होती है, आपके अकाउंट में सैलरी कितने क्या होती है, क्रेडिट कितनी हो रही है, 50,000। उसके बाद में आप मान लो लोन लेने के लिए गए, सपोज मान लो आपको एक 20 लाख 30 लाख का लोन चाहिए और उस लोन के ऊपर ईएमआई बनने वाला है 30 लाख। कितना ईएमआई बनने वाला है? 30,000। बात समझ, ईएमआई कितना बन रहा है? 30,000। आपकी सैलरी कितनी है? 50,000। क्या 30,000 का ईएमआई भर सकते हो? उतने औकात है अपने? बैंक ने आपका स्टेटमेंट चेक किया, सैलरी कितनी है? 50,000। बैंक को दिख रहा है 2 तारीख को तुम्हारे अकाउंट से पैसे कट हो रहे 10,000 रुपए। तुमने पता क्या, एक कार लिया, उस कार के लिए, अरे मत खा रे पेन इंक जाएगा अंदर मुंह में, ठीक है बेटा, बंदे ठीक है, फिर खा ले बेटा, कोई दिक्कत नहीं, खाते जा, कंटिन्यू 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 कंटिन्यू, ठीक है ना, ओके, बस पेन खा मत जाना, ठीक है ना, हाँ ओके। सुनो बेटा, हाँ तो सर देखिए बेटा क्या, मान लो बेटा आपके बेटा अकाउंट में सैलरी आती कितनी, 50,000 रुपए, बराबर है। मान लो सर 2 तारीख का आपका अकाउंट मैसेज आता है कि आपके अकाउंट से 10,000 रुपए क्या हो जाते हैं, कट हो जाते हैं। आपने पता है कि कार लिया था, उस कार के लिए क्या लिया था, लोन लिया था, तो कार लोन का आपका ईएमआई कट हो रहा है 10,000 रुपए, कितने बचे, 40,000 रुपए। उसके बाद सर नेक्स्ट डे 3 तारीख को आपके अकाउंट से 15,000 क्या हो रहे, कट हो रहे। आपने घर लिया, उस घर के लिए एज ए ईएमआई 15,000 रुपए क्या हो रहे, कट हो रहे, कितने बचे, 25,000। अभी तुमको लोन चाहिए, वो लोन ऐसा है, उस पर ईएमआई कितना भरने का है, 30,000 रुपए, तो बैंक देगी? तो बैंक बोलेगी भाई तुम्हारे जेब में कितना बच रहा है, 25,000 रुपए, और तुम दोगे कैसा, 30,000। ये 25,000 देने के बाद तुम्हारे पास कुछ बच रहा है क्या? मैं तुम्हारे पास कुछ भी वैल्यू एडिशन नहीं हो रहा है, तो तुम्हारा लोन चुकाने को औकात नहीं है। समझा क्या बेटा? तो उसी तरह से ईवा बेसिकली क्या बता रहा है, मान लीजिए तुम्हें इक्विटी शेयर से पैसा रेज करना है, तुम्हें प्रीफरेंस से पैसा रेज करना है, या बैंक से लोन लेना है। तुम कंपनी हो, तुम एक बैंक के पास गए, बैंक बोला बैंक मेरे को लोन चाहिए, बैंक को बोला बैंक मेरे को लोन चाहिए, तो बैंक बोलते लोन तब दोगे जब तुम पहले बताओ क्या लोन रीपे के तुम्हारी औकात है क्या। हम बोलते क्या बात कर रहे हो? तब मैं बोलता हाँ, तुम हर साल अच्छा खासा प्रॉफिट तो कमाते हो, तुम अच्छा खासा प्रॉफिट तो कमाते हो, बट तुम कौन हो, कंपनी हो। बात समझना, जब कंपनी लोन के लिए अप्लाई करेगी तो कंपनी क्या लेके जाए अपना profit and loss account. Company बोले देख भाई ये हमारे पिछले 4 साल का प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, इस प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में पिछले 4 साल से लगातार अच्छा खासा प्रॉफिट दिख रहा है, इस प्रॉफिट को देख के आप हमको लोन दीजिए। तो बैंक बोलता है ऐसा नहीं चलेगा, as per profit and loss account हमें प्रॉफिट तो दिख रहा है, बट सर ये बिजनेस चलाने के लिए जैसे आप हमसे लोन मांग रहे हो वैसे जिसके पहले equity share, preference share, bank, debenture, इन सबसे पैसा क्या किया, रेज किया, इन सबको भी कुछ आपको देना पड़ता होगा। ये सारा कौन आपका कॉस्ट ऑफ कैपिटल, ये कॉस्ट ऑफ कैपिटल देने के बाद अगर कुछ बच रहा है तो आपके कंपनी में इकोनॉमिक वैल्यू एडिशन हो रहा है, और अगर इकोनॉमिक वैल्यू एडिशन हो रहा है तो आपको लोन मिलेगा। और वही अगर कॉस्ट ऑफ कैपिटल देने के बाद में कुछ नहीं बच रहा है या निगेटिव में अगर बैलेंस जा रहा है तो आपको लोन नहीं मिलेगा। तो आगे जब मैं ऐसे क्वेश्चन पढ़ना है, जब क्वेश्चन में पूछेंगे क्या यहां पे बैंक लोन देगी या फिर नहीं लेगी, तो सिंपली ईवा निकालो। ईवा क्या होता है? पॉजिटिव। ईवा क्या होता है? इकोनॉमिक वैल्यू एडिशन हो रहा है तो लोन देना चाहिए। और ईवा क्या आ रहा है? नेगेटिव, कोई वैल्यू एडिशन नहीं है तो लोन देना नहीं चाहिए। अरे सबको समझा क्या? पक्का? कोई दिक्कत सर जी? पक्का? सब इससे कंफर्टेबल है? चलिए, can we go ahead? Surely बोलो, सब क्या पढ़ रहे हैं? लॉन्ग फॉर्म क्या है? इकोनॉमिक वैल्यू एडिशन। ईवा मतलब क्या है? इकोनॉमिक वैल्यू एडिशन मतलब क्या आपके बिजनेस में इकोनॉमिकली वैल्यू एडिशन हो रहा है क्या? ये कब बता पाएंगे? आपने क्या कमाया? प्रॉफिट, नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट, उसमें से क्या पे करेंगे? बड़े कंफ्यूजन है। आप क्या निकालोगे? Net operating profit after tax. No PAT निकालोगे? पैट निकालोगे। पैट कैसे निकालते हैं? पैट के लिए इनकम स्टेटमेंट बनाएंगे। शुरू करते मान लो ईबीआईटी से। बोलो सर मुझे पैट निकालना है। ईबीआईटी से क्या लेस करते हैं? इंटरेस्ट। शांति सुनो, मुझे बताना जा रहा हूं बच्चों, ईबीआईटी से क्या लेस करोगे? इंटरेस्ट। क्या मिलेगा? ईबीटी। लेस करो, क्या मिलेगा? चलो ठीक है, मान लिया मैंने, इसे पैट मिल गया। क्या पैट निकालते हो ईबीआईटी से इंटरेस्ट लेस किया क्या? क्या आगे जाके टैक्स लेस किया, उससे क्या मिला है? ओके, कोई दिक्कत? फिर से तो पैट निकालते हो क्या क्या लेस किया? इंटरेस्ट लेस किया और टैक्स लेके आए। इंटरेस्ट और टैक्स देने के बाद जो बचा वो कौन है? पैट है। उस पैट में से क्या लेस करना है? पैट में से क्या लेस करना अभी? कॉस्ट ऑफ कैपिटल। अभी क्या लेस करना? कॉस्ट ऑफ, यार मुझे नहीं पता है ये कॉस्ट ऑफ कैपिटल क्या होता है। क्या होता है cost of capital? Yes, cost of capital. Capital जिनसे पैसा रेज किया, जिनसे पैसा रेज किया उनको जो दे रहे वो कौन है? कॉस्ट ऑफ कैपिटल, बराबर है। कैपिटल मतलब जिनसे पैसा रेज किया या जिन्होंने पैसा इन्वेस्ट किया वो कौन है? कैपिटल। उनको जो देना पड़ेगा वो कौन है? Cost of capital. चलो मान लेते हैं आप मेरे कंपनी के इक्विटी शेयर होल्डर हो, आप मेरे कंपनी के प्रीफरेंस शेयर होल्डर हो और आप डिबेंचर होल्डर हो, बराबर है।
आप सबने पैसा इन्वेस्ट किया, इक्विटी, प्रेफरेंशियल, डिबेंचर, पैसा इन्वेस्ट किया क्या? तब सबका पैसा मेरा कौन है? कैपिटल। सबका पैसा कौन है? कैपिटल। आप सबको जो देना पड़ेगा वो कौन है? Cost of capital. आप सबको देना पड़ेगा वो कॉस्ट ऑफ, वो मुझे पैट से क्या करना है? लेस। पैट से क्या करना है? लेस। पैट से क्या लेस करना है? Cost of capital. अब देखो मैं पैट से क्या लेस कर रहा हूं, आप इक्विटी होल्डर हो, मैं आपको क्या दे रहा हूं? डिविडेंड। ये मेरा कॉस्ट ऑफ कैपिटल है, लेस करूं। आप प्रेफरेंशियल होल्डर हो, आपको क्या दे रहा हूं? डिविडेंड। क्या ये मेरा कॉस्ट है क्या? ये कॉस्ट ऑफ कैपिटल लेस करो। आप कौन हो? डिबेंचर होल्डर, आपको क्या देना है? इंटरेस्ट। वो मेरा कॉस्ट ऑफ कैपिटल, तो वो भी लेस करते, क्यों नहीं? हाँ, तो ये क्या बोल रहे हैं? अरे सर आप अभी डिविडेंड लेस कर रहे हो, समझा, आपने डिविडेंड लेस किया, समझा, बट इंटरेस्ट क्यों लेस कर रहे हो? क्योंकि सर इंटरेस्ट आपने पहले लेस किया ना सर, पैट निकालते वक्त आप इंटरेस्ट पहले लेस कर चुके हो, तो वापिस क्यों लेस कर रहे हो? बोलो हाँ या ना। सब पैट निकालते वक्त आप इंटरेस्ट पहले लेस कर चुके तो वापिस लेस मत करो। मतलब ठीक है, ये क्या बोल रहे? इंटरेस्ट लेस मत करो। क्यों? पहले लेस कर चुके। बोलता मेरे को इंटरेस्ट लेस करना है, मेरे इंटरेस्ट लेस करना है तो पहले मत करूं, पहले मत करूं, पर इंटरेस्ट लेस कर चुका हूं मैं, तो वापस क्या करोगे? एड बैक। वापस क्या करोगे? Add back. तो यहां पे क्या देखना पड़ेगा? नो पैट लेंगे but before interest, no PAT but before interest. तो क्या करेंगे? ईबीआईटी से क्या लेस किया? इंटरेस्ट। क्या मिला? ईबीटी। लेस क्या किया? टैक्स। वो पैट है क्या? पर पैट निकाल तो इंटरेस्ट लेस किया था क्या? पर हटाना पड़ेगा, तो जो इंटरेस्ट क्या क्या था? लेस। क्या करेंगे? ऐड। उससे मुझे क्या मिलेगा? PAT before interest. PAT before, ये पहले पैट कौन था? आफ्टर इंटरेस्ट था। आफ्टर कौन था? इंटरेस्ट। अब उसे इंटरेस्ट क्या क्या? Add back. उससे मुझे क्या मिलेगा? PAT before interest. अब समझा क्या फॉर्मूला ऐसे क्यों बन रहा है? रट्टा मार के मत, पर लॉजिक समझ में आ रहा है क्या कि कॉस्ट ऑफ कैपिटल में जब इंटरेस्ट वापस लेस होने वाला है तो फिर से लेस करने की जरूरत नहीं है। तो बता बच्चा लोग, हम क्या पढ़ रहे हैं अभी? ईवा। ईवा मतलब इकोनॉमिक वैल्यू एडेड। सर आपके कंपनी में इकोनॉमिक वैल्यू एडिशन हुआ, ऐसा कब बोल पाएंगे? पैट मतलब जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है। सब पैट में से कॉस्ट ऑफ कैपिटल लेस करने के बाद कुछ बचेगा तो इकोनॉमिक वैल्यू एडिशन हो चुका है। बोलो हाँ या ना? कौन बताएगा मुझे ईवा का फॉर्मूला क्या है?
नो पैट मतलब net operating profit after tax, less क्या करेंगे? Cost of capital. फिर से लो, ईवा का फॉर्मूला क्या है? Net operating profit after tax before interest, before interest minus क्या है? तो सर ईवा को निकालने के लिए कितनी बातें चाहिए? पहले क्या चाहिए? Net operating profit after tax but before interest. दोबारा बोलो, ईवा को निकालने के लिए कितनी बातें चाहिए? दो। क्या क्या चाहिए? Net operating profit after tax but before interest. झेपता है का पक्का? अब ये कैसे निकालेंगे? क्या आपको नो पैट निकालना आता है? उसके लिए क्या बनाएंगे? Income statement. शुरू कहां से करूं? ईबीआईटी से क्या लेस करूं? इंटरेस्ट। क्या मिलेगा? ईबीटी। लेस करो, क्या मिलेगा? ये पैट में क्या एड बैक करेंगे? सब पैट में इंटरेस्ट क्या करोगे? एड बैक। तो आपको क्या मिलेगा? Net operating profit after tax but before interest. अरे समझा क्या नालायक हो? पक्का? फर्स्ट पार्ट क्लियर है बच्चों? फिर चलो, how to find net operating profit after tax but before कैसे निकालेंगे? ईबीआईटी से लेस करो इंटरेस्ट, क्या मिलेगा? ईबीटी। लेस करो टैक्स, क्या मिलेगा? पैट। उसमें इंटरेस्ट क्या करो? एड बैक, क्या मिलेगा? Net operating profit after tax but before interest. बोलो हाँ या ना? सर उसके बाद नेक्स्ट क्या निकालेंगे? क्या चाहिए अपने को? Cost of capital. What is the meaning of cost of capital? Capital के पीछे जो खर्चा आ रहा है वो कौन है? Cost of. Cost of capital को निकालने के लिए पहले क्या चाहिए? कंपनी में कितना कैपिटल एम्प्लॉय किया, equity share, preference share, reserve and surplus, debenture और बैंक लोन, इन सबने मिला के कितना कैपिटल एम्प्लॉय किया, कितना कैपिटल, और इन सबको ऑन एन एवरेज कितना कॉस्ट मिला है, वही कौन है? Cost of. बोलो sir, how to find cost of capital? Capital employed into WACC. फिर से बोलो, how to find cost of capital? Capital employed into WACC. थोड़ा बहुत समझा क्या? पूरा खेल बड़े इसी फॉर्मूला क्या है, इसके ऊपर अपन तीन क्वेश्चन करेंगे, सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। बस मुझे इतना बताइए, क्या सबको वैक निकालना आता है क्या? हमने पढ़े chapter cost of capital, WACC का लॉन्ग फॉर्म क्या है? Weighted average cost of capital. WACC मतलब किसका कॉस्ट? डिबेंचर का, प्रीफरेंस शेयर का, इक्विटी, सबका मिला के। आपको पता है वैक कैसे निकालते हैं? कैसे?
हो बोले तो कॉन्फिडेंटली बोलो फॉर्मूला नालायक हो। वैक का फॉर्मूला क्या होता है? Summation K into W, summation K into W. पढ़ा है क्या? वैक को निकालने के लिए क्या बनाएंगे? टेबल। कितने कॉलम? 5। Particular, rupees, K, W, K W. Particulars में क्या आएंगे? नाम, इक्विटी, प्रीफरेंस, डिबेंचर। रुपीस में क्या आएगा? अमाउंट। के में क्या आएगा? कॉस्ट। के ई, के डी, के पी याद आ रहा है क्या? डब्ल्यू में क्या आएगा? वेटेज। के को डब्ल्यू से क्या किया? मल्टीप्लाई, तो के डब्ल्यू मिला। उन सबका सम क्या होता है? वैक। पक्का? श्योरली बेटा जी, कोई तकलीफ? चलो इस पे क्वेश्चन देखिए पूरा समझेगा बेटा जी। पहले फटाफट इस सब पार्ट कॉपी करो बच्चों, फास्ट फास्ट। चलो लिखो, फटाफट लिख लीजिए। इसके ऊपर मैं 3 क्वेश्चन करके बताऊंगा, एकदम पूरा बढ़िया क्लियर होगा। जितने बच्चों ऑनलाइन मुझे बताइए अभी तक जो पढ़ा सबको समझाया करे। ऑनलाइन वाले बेटा, ऑनलाइन वाले फास्ट फास्ट लिखो बच्चों, फास्ट लिखो थोड़ा सा। Chapter 8 corporate financial reporting, chapter 8 corporate financial reporting चाहिए।
हो जाओ, ठीक है बेटा, हट जाता हूँ। यस यस, हो गया, साइड में हो गया बेटा। लिखो लिखो लिखो। क्या रे बेटा, दो मिनट रुक जाओ, ऑनलाइन बच्चा भी लिख रहे। इतने कुछ नहीं नीचे उसके, इतना लिखना अपने को। चलो हो गया सबका लिख के, पक्का डन। किसका बाकी है? मत लिख बेटा, ध्यान दे। चलो बेटा सबको क्लियर है बेटा फॉर्मूला। चलो मुझे बताओ ईवा का लॉन्ग फॉर्म क्या है? Economic value added. सर ईवा का फॉर्मूला क्या है? Formula net operating profit after tax before interest less क्या होगा? कॉस्ट ऑफ कैपिटल। पक्का? How to find net operating profit after tax before, कैसे निकालेंगे? ईबीआईटी से लेस करो इंटरेस्ट, क्या मिलेगा? ईबीटी। लेस करो टैक्स, क्या मिला? पैट में क्या ऐड करो इंटरेस्ट, पैट में क्या ऐड करो इंटरेस्ट, क्या मिलेगा? नो पैट मिला। Then how to find cost of capital? Capital employed into WACC. पूरा क्लियर है बच्चा लोग? सर ये अगर आपको समझा होगा, अब इस पे क्वेश्चन देखिए, सारा कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाएगा। सर इस पे क्वेश्चन में देखिए, सबसे पहले आपको पढ़ना है क्वेश्चन नंबर टू। चलो सर क्वेश्चन टू पढ़िए। चलो फटाफट क्वेश्चन टू को सबको ध्यान से पढ़ना है।
सम पढ़ो, सम पढ़ो, डेटा समझ लो, सम पढ़ो बच्चे अच्छे से बेटा जी। पढ़ा question, from the following information of Vinod limited calculate EVA. बच्चों क्या निकाला है? ईवा। सबसे पहले कंपनी के पास क्या है? शेयर कैपिटल कौन है? इक्विटी शेयर कैपिटल है। सर कंपनी के कैपिटल में तीन बातें, क्या क्या? इक्विटी शेयर कैपिटल कितना है? 2000 लाख। रिजर्व एंड सरप्लस कितना है? 4000 लाख। फिर लॉन्ग टर्म डेप्ट कितना है? 400 लाख। बोलो सर कैपिटल में कितनी बातें हैं? चार। क्या क्या? Equity share capital, reserve and surplus और लॉन्ग टर्म डेप्ट, ये तीनों मिला के क्या मिलेगा आपका? कैपिटल एम्प्लॉयड। झिपा क्या बच्चों? फिर कुछ इंफॉर्मेशन दिए, टैक्स का रेट दिए, रिस्क फ्री रेट दिए, मार्केट रेट। या रिस्क फ्री मतलब क्या होता है? आरएफ। मार्केट मतलब आरएम। इससे क्या मिलेगा? Cost of equity by which model? CAPM model. याद है क्या सर? याद है क्या? रिस्क फ्री दिया है क्या? आरएफ। मार्केट रेट क्या होता है? आरएम। और बीटा दिया है क्या? उससे क्या नहीं फर्क? केई बाय सीएपीएम मॉडल। क्या फॉर्मूला है? RF plus beta into RM minus RF. फिर इंटरेस्ट दिया है क्या? उससे can you find cost of डेप्ट? केडी। क्या फॉर्मूला है? I into one minus T upon NP into hundred. सब भूल गए ना कुछ जिंदगी में अपना, ठीक है ना। बाद में क्या दे sir? Profit before interest and tax. What is the meaning of profit before interest tax? EBIT मतलब अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट टैक्स। क्या होता है? ईबीआईटी। बोलो हाँ या ना? अरे कलता है का ये सब क्या दिया आपको? ईबीआईटी। चलो शानदार सही है, अगर सबको समझ में आ चुका होगा अब हम निकालेंगे ईवा। फोकस करेंगे सर, डेटा समझ में आ रहा है? क्वेश्चन सबके सामने। अब मुझे ईवा निकालना है। बोले सर क्वेश्चन नंबर 2। अब कौन बताएगा ईवा को निकालने के लिए कितनी बातें चाहिए? सबसे पहले क्या चाहिए? No net operating profit after tax before interest, ये निकालना है। इसके लिए क्या बनाएंगे? Income statement. बोलो क्या फॉर्मेट है? ईबीआईटी से लेस करो इंटरेस्ट, क्या मिलेगा? लेस करो टैक्स, क्या मिलेगा? फिर पैट में ऐड करो इंटरेस्ट, क्या मिलेगा? Net operating profit after tax but before interest. समझा क्या बच्चों? बोले ईबीआईटी कितना है?
सर ईबीआईटी कितना है? देखो ना, ईबीआईटी, ईबीआईटी 2000 लाख है क्या? ईबीआईटी 2000 है, उससे लेस क्या करोगे? इंटरेस्ट। इंटरेस्ट कितना है? इंटरेस्ट 40 लाख है सर, ईबीआईटी 2000 है, इंटरेस्ट कितना आएगा? 40 लाख। ईबीआईटी से क्या लेस करोगे? इंटरेस्ट, तो क्या मिलेगा? ईबीटी। ईबीआईटी से लेस करो इंटरेस्ट, क्या मिलेगा? ईबीटी। कितना आएगा? 1960। ईबीटी से क्या लेस करोगे? टैक्स। टैक्स कितना है? 30%। करो सर, सबका कैलसी चलना चाहिए। 1960 का 30 तो कितना आएगा? 588। अब ईबीटी से लेस क्या करोगे? टैक्स, तो क्या मिलेगा? पैट। कितना आ रहा है? पक्का। ईबीटी से लेस क्या करोगे? टैक्स, तो क्या मिला है? पैट। इस पैट में क्या ऐड करेंगे? इंटरेस्ट। पैट में क्या ऐड करेंगे? इंटरेस्ट। सर किसका इंटरेस्ट? डेप्ट का ना, सब इंटरेस्ट दिया है क्या? डेप्ट पे कितना इंटरेस्ट है? 40 लाख। सब पैट में इंटरेस्ट ऐड कितना आएगा? 1412। ये आपने क्या निकाला? Net operating profit after tax but before interest. समझा क्या बेटा? श्योरली। कोई दिक्कत बेटा जी? चलो, ये आपने क्या निकाला? Net operating profit after tax but before, ये नो पैट मिला। अब सर सेकंड स्टेप में क्या निकालेंगे? Cost of capital. Second step में क्या करेंगे? Cost of capital. How to find cost of capital? Capital employed into, sir cost of capital का फॉर्मूला क्या है? कैपिटल एम्प्लॉयड, कितना कैपिटल एम्प्लॉयड क्या है और ऑन एन एवरेज कितना वैक है। पहले मुझे क्या चाहिए? कैपिटल एम्प्लॉयड। क्या चाहिए बोलो sir? How to find capital employed? Business में जो पैसा इन्वेस्ट किया ना वो कौन है? Capital employed. बिजनेस में इन्वेस्ट किया कौन है? कैपिटल। सर बताओ बिजनेस में इन्वेस्ट कौन कर रहा है? Share capital, reserve and surplus और लॉन्ग टर्म डेप्ट। इन्वेस्ट कौन कर रहा है? शेयर कैपिटल, फिर रिजर्व एंड सरप्लस, फिर लॉन्ग टर्म डेप्ट। वो कौन है? Capital employed. कितना शेयर कैपिटल है? 2000। Reserve and surplus, long term डेप्ट कितना है? सबका सम कितना आ रहा है? ये कौन है हमारा? Capital employed. सबको झेपा क्या बेटा? ये सभी मिला के क्या मिले? Capital employed. बोलो हाँ या ना? एक बार मिला capital employed. Now can you find WACC? WACC का मतलब क्या है? Weighted average cost of capital. WACC क्या है? Weighted average cost of capital. Sir WACC को निकालने के लिए क्या बनाएंगे? टेबल। वैक के लिए, लेकिन सर वैक को निकालने के लिए पहले हर एक का कॉस्ट पता होना चाहिए ना। सर कैपिटल में कितनी बातें? तीन। Equity share capital, reserve and surplus और डेप्ट।
वैक को निकालने के लिए इक्विटी का कॉस्ट के, रिजर्व का कॉस्ट के आर और डेप्ट का कॉस्ट के डी पहले निकालना पड़ेगा। बोलो हाँ या ना? जब तक ये सारे कॉस्ट नहीं मिलेंगे तब तक हमको वैक नहीं मिलेगा। बोलो सबसे पहले मुझे क्या चाहिए? कॉस्ट ऑफ इक्विटी के ही मांगता ना। अरे बोलो हाँ या ना? सबसे पहले मुझे क्या मांगता है? Cost of equity. स्पीड ठीक है बच्चों? बोलो सर के कैसे निकालेंगे? डिविडेंड मॉडल या सीएपीएम मॉडल? पता है क्या? बोलो सीएपीएम मॉडल में केई का फॉर्मूला क्या है? R F plus beta into R M minus R F. R F मतलब रिस्क फ्री रेट। क्वेश्चन देख के बताओ रिस्क फ्री कितना है? 9%, मार्केट का 16 और बीटा कितना है? 1.05। और रिस्क फ्री कितना है? 9, वो आर एफ है। रिस्क फ्री 9 कौन है? आर एफ है। बीटा कितना है? मार्केट कितना रेट है? रिस्क फ्री 9। करूँ क्या सॉल्व? करो सॉल्व। पहले क्या सॉल्व करोगे? ब्रैकेट, फिर मल्टीप्लाई। 16 माइनस 9 कितना आएगा? 7। 7 इंटू 1.05 करो 7.35, उसमें ऐड करो 9, कितना आएगा? ये क्या निकाला? Cost of equity. अरे समझा क्या सर? कैपिटल में पहले कौन था? इक्विटी शेयर, उसका कॉस्ट किया, कॉस्ट ऑफ इक्विटी के ही निकाला क्या? फिर नेक्स्ट कौन है कैपिटल में? Cost of reserve and surplus, मतलब के आर। कैसे करेंगे? दोनों सेम होते हैं। आपको होता है reserve and surplus belong to equity share, जो कॉस्ट ऑफ इक्विटी वही कौन है? Cost of reserve and surplus या कॉस्ट ऑफ रिटेन अर्निंग। पता है क्या? जो के ई वही क्या होता है? के आर। के ई कितना है? 16.35, तो के आर भी क्या आएगा? 16.35। नेक्स्ट क्या चाहिए? कॉस्ट ऑफ डेप्ट ना बच्चों, कॉस्ट ऑफ डेप्ट। सर कॉस्ट ऑफ डेप्ट बोलो, कॉस्ट ऑफ डेप्ट के लिए कौन सा फॉर्मूला, छोटा या बड़ा? रिडीमेबल, इरिडीमेबल। अरे केडी का बोलो फॉर्मूला क्या है? I into 1 minus T upon N P into, ये सब हमने पढ़ा क्या कॉस्ट ऑफ कैपिटल में? पक्का हाँ या ना? जिनको फिर भी नहीं आता चिंता मत करो, मैं मैराथन में करा दूं अच्छे से, ठीक है ना? Don't worry, thank you. NP मतलब नेट प्रोसीड। डेप्ट डिबेंचर इश्यू करके जो हाथ में आ रहा है क्या? Net proceed. सर डेप्ट से कितना हाथ में आ रहा है बोलो ना? डेप्ट 400 लाख का है ना सर, 400 लाख का डेप्ट है क्या? तो डेप्ट से हाथ में कितना आ रहा है? 400 लाख, वो नेट प्रोसीड ना। अरे बोलो हाँ या ना? सर डेप्ट से हाथ में कितना आ रहा है? 400 लाख, वो कौन है? Net proceed. आप डेप्ट के ऊपर क्या पे कर रहे हो? इंटरेस्ट। डेप्ट पे क्या पे कर रहे हो? इंटरेस्ट। सर कितना इंटरेस्ट पे कर रहे हो? कितना? फिर से सर कितना कट, कितना ये सर नेट प्रोसीड कितना आ रहा है? 400 लाख आ रहा है क्या? उस पर क्या पे कर रहे हो? इंटरेस्ट कितना? 40 लाख का पक्का। और टैक्स का रेट कितना आ रहा है? 30, मतलब क्या आएगा? 0.3। नहीं समझा सर, जेपा क्या? सर कॉस्ट ऑफ डेप्ट, डेप्ट से कितना पैसा आ रहा है सर जी? 400 लाख, वो नेट प्रोसीड है। इंटरेस्ट कितना पे कर रहे हो? 40 लाख। और टैक्स कितना है? 30 टक्का, मतलब 0.3। स्पीड ठीक है क्या? करो, कितना आएगा? 7%। ये क्या निकाला? केडी, कॉस्ट ऑफ डेप्ट। केई मिल गया, केआर मिल गया, केडी मिल गया, क्यों निकाला आपने? अपने सबका इंडिविजुअल कॉस्ट निकाला क्या? अब सबका मिला के क्या निकाला? ओवरऑल कॉस्ट, वो क्या होता है? वैक। सबका मिला के ओवरऑल कॉस्ट क्या होता है? वैक। अरे स्पीड ठीक है क्या? अब मुझे क्या निकालना है? वैक। अब मैं हेडिंग दूंगा स्टेटमेंट ऑफ वैक। एक बार हर एक का कॉस्ट मिल गया, अब वैक निकालना है। सर वैक को निकालने के लिए क्या बनाएंगे? टेबल। वैक के लिए क्या बनाएंगे? टेबल। चलो बताइए सर, वैक के लिए कितने कॉलम आएंगे? 5। क्या क्या? पर्टिकुलर, रुपीस, के, डब्ल्यू और के डब्ल्यू। बोलो क्या क्या? पर्टिकुलर, रुपीस, के, डब्ल्यू और के डब्ल्यू। पर्टिकुलर्स में क्या आएंगे? नाम। बोलो क्या क्या नाम है? इक्विटी शेयर, फिर रिजर्व एंड सरप्लस, और कितना इक्विटी शेयर है? इक्विटी शेयर कितना आ रहा है? 2000। रिजर्व एंड सरप्लस, डेप्ट कितना है? सबका सम 6400। इक्विटी 2000, रिजर्व 4000, डेप्ट कितना आ रहा है? 400। सबका सम कितना? 6400। पक्का? श्योरली। अब आगे बढ़ू। अब मुझे क्या चाहिए? के। के मतलब, के मतलब कॉस्ट। कॉस्ट निकालना निकाल चुके। बोलो सर इक्विटी का कॉस्ट कितना है? इक्विटी कॉस्ट कितना है? 16.35। रिजर्व का कॉस्ट कितना है? 16.35। और डेप्ट कितना है? ये हर एक का कॉस्ट है क्या? कॉस्ट ऑफ इक्विटी कितना आ रहा है? 16.35। कॉस्ट ऑफ रिजर्व कितना आ रहा है? 16.35। और डेप्ट कितना आ रहा है? 7। अरे झेपता है क्या? हर एक का कॉस्ट मिल गया। अब मुझे क्या चाहिए? वेटेज। अब मुझे क्या चाहिए? वेटेज। ये हाउ टू फाइंड वेटेज यार, हर एक का अमाउंट अपॉन टोटल, याद है क्या? अमाउंट का टोटल 6400 है क्या? वेटेज करना आता है क्या? वेटेज का मतलब क्या है? टोटल कैपिटल में हर एक का हिस्सा, कितना हिस्सा है। अरे टोटल कैपिटल 6400 है क्या? उसमें इक्विटी कितना है? 2000। वेटेज का मतलब क्या है? टोटल कॉपी, टोटल कैपिटल में इक्विटी कितना हिस्सा है, कितना आएगा? 0.31।
ओके जी ना बच्चों, अमाउंट अपॉन टोटल याद आ रहा है? कॉस्ट ऑफ कैपिटल बोलो, रिजर्व में अमाउंट कितना आ रहा है? चार हजार। अपन टोटल कितना आएगा? कितना आएगा? सिक्स पक्का। यहां पे भी क्या करेंगे? अमाउंट अपॉन टोटल, अमाउंट कितना आ रहा है? चार सौ, टोटल छह हजार चार सौ कितना आएगा? पॉइंट जीरो सिक्स। समझा क्या बेटा? वैक के लिए कॉलम कितने? पांच। पर्टिकुलर्स में क्या लिखा? नाम, इक्विटी, रिजर्व, डेप्ट। रुपीस में क्या लिखा? अमाउंट। के में हर एक का कॉस्ट जो निकाल चुके। डब्ल्यू क्या होगा? वेटेज। कैसे क्या? Amount upon total, amount upon total. अब कॉलम कौन सा बनाएंगे? के डब्ल्यू। कैसे करेंगे सर? के को मल्टीप्लाई करो डब्ल्यू करो सर, 16.35 इंटू पॉइंट थ्री वन टू फाइव कितना आएगा?
One zero nine zero nine
5.10। ओके, फिर 16.35 इंटू ये 2187 और 7 इंटू ये
Point four three seven
पॉइंट फोर थ्री के डब्ल्यू से मल्टीप्लाई किया। अब सबका क्या करोगे? सम। जो के डब्ल्यू का सम है वही कौन है हमारा? वैक है। कितना सम है?
Seven six five
15.7655। अच्छा, थोड़ा सा पॉइंट का फर्क आ तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अरे झेपता है क्या? ये क्या निकाला? वैक। वैक मतलब किसका कॉस्ट? इक्विटी का, डेप्ट का, सबका मिला के। ये ऑन एन एवरेज कॉस्ट है। क्या निकाला? वैक। क्यों निकाला पता नहीं सर। हमको स्टेप टू में क्या करना था? Cost of capital. Cost of capital को निकालने के लिए क्या क्या चाहिए? कैपिटल एम्प्लॉयड एंड वैक। क्या आपको कैपिटल एम्प्लॉयड पता है क्या? कितना? 6400। क्या आपको वैक पता है क्या? कितना? 15 पॉइंट,
Seven six five five.
एक मिनट, एक मिनट, फिफ्टी क्या हो गया? 15.76 पक्का। एक बार मिल गया कैपिटल एम्प्लॉयड और वैक, दोनों का मल्टीप्लाई कॉस्ट ऑफ कैपिटल। अरे झेपा क्या? सभी मिला के 6400 पैसा इन्वेस्ट किया, वो करें कैपिटल एम्प्लॉयड, उस पे ऑन एन एवरेज कितना कॉस्ट मिलेगा? 15.76। कितना आएगा बोलो?
Eight
राउंड ऑफ करो, राउंड ऑफ करो बेटा, परसेंट का बटन भी होता है उधर। 6400 इंटू 15.7655 परसेंट, परसेंट प्रेस करो रे, 1 लाख नहीं आता वो, 1 राउंड ऑफ करना बेटा, 1009 आ रहा है क्या?
सबका नियरली आ रहा है क्या बेटा? ओके ओके ठीक है ठीक है। ये क्या निकाला? कॉस्ट ऑफ कैपिटल, समझा क्या? Now can you find Eva? Sir Eva कैसे निकालते हैं? अभी स्टेप नंबर थ्री में ईवा निकालू क्या? ईवा क्या है? Net operating profit after tax before interest less क्या होगा? पक्का बोलो सर। नो पैट कितना बताइए? नो पैट कितना आ रहा है? वन फोर वन टू आ रहा है क्या? No PAT one four one two minus cost of capital. कितना कॉस्ट ऑफ कैपिटल है? कितना क्या कॉस्ट ऑफ कैपिटल? हाँ वन डबल जीरो नाइन। समझा क्या? नो पैट में से लेस करो कॉस्ट ऑफ कैपिटल तो क्या मिलेगा? ईवा कितना आ रहा है? चार सौ तीन लाख। ये क्या मिला? ईवा। समझा क्या बेटा? बोलो हाँ या ना? आपका ईवा पॉजिटिव निगेटिव है तो अच्छा खासा वैल्यूएशन हो रहा है, कोई दिक्कत? ऊपर से गया पक्का? अगर ये आपको समझा होगा, अब इसके बाद आपको पढ़ना है क्वेश्चन नंबर नहीं, क्वेश्चन फाइव। उसी टाइप का समय क्वेश्चन फाइव, इस साइड और क्लियर होगा। चलो फटाफट क्वेश्चन फाइव पढ़िए फटाफट। एक मार्क के लिए एमसीक्यू के लिए इतना बड़ा क्वेश्चन पूछते हैं क्या? बहुत भारी क्वेश्चन है बेटा। बट एग्जाम में क्वेश्चन कैसे बड़ा भरोसा नहीं होता है। बट क्या अभी इस क्वेश्चन में क्या आपको सारा केडी केई केपी निकाला था? कुछ समय एग्जाम हो सकता है कि उसमें सब निकाल के देंगे, बस अब फॉर्मूला तो अप्लाई करना पड़ेगा ना आपको, आके नहीं। अब एग्जाम क्वेश्चन छोटा आएगा बड़ा आएगा बट अपने हाथ में नहीं होता है। अपने कंसेप्ट पूरे क्लियर करो, ऐसा कोई क्वेश्चन बन जाएगा। चलो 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 क्वेश्चन फाइव को पढ़ो फटाफट, बातें बंद। कैपिटल डेप्ट है क्या बेटा? डेप्ट कितना है? दो हजार करोड़। और डेप्ट का इंटरेस्ट कितना है? ट्वेल्व परसेंट पक्का। उसका नेक्स्ट कौन है? इक्विटी कितना है? पांच सौ सी आर। रिजर्व कितना है? सात हजार पांच सौ। ये तीनों मिला कितना है? दस हजार। वो कौन है? Capital employed. अरे समझा क्या? बोलो हाँ या ना। कितने बार से बन रहा है? तीन पार्ट। क्या क्या? डेप्ट, इक्विटी, रिजर्व, ये तीनों मिला के क्या मिला है? Capital employed. बोलो हाँ या ना। रिस्क फ्री मतलब आर एफ, बीटा मतलब बीटा, मार्केट रेट क्या होता है? आर एम। ये मार्केट प्रीमियम क्या दिया रे?
जिनको मार्केट प्रीमियम क्या है, R M minus R F. देखिए वैसे अगर आपको आर एफ और आर एम दिया है तो R M minus R F की कोई जरूरत नहीं थी, बट दे दिया उन लोगों ने। मार्केट जिनको नहीं पता मार्केट प्रीमियम का मतलब क्या है, रिस्क फ्री के ऊपर जो मार्केट देगा ना बेटा, R M minus R F. और क्या दिया है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, मतलब क्या है, पैट। ये कौन दिया सर जी, पैट। पक्का आपको यहाँ पे पैट निकालना है, दिया है। ये क्या दिया, पैट दिया है। ये कौन है, ईबीआईटी आफ्टर टैक्स है। और आपको टैक्स रेट कितना बचा है, 30%। और आपको निकालना है क्या है, ईवा। चलो मैं एक काम को बोलता हूँ बच्चों, आप एक काम को छोटा सा काम दे रहा हूँ आपको, बस आप मुझे कैपिटल में डेप्ट है, आप मुझे कॉस्ट ऑफ डेप्ट केडी, कॉस्ट इक्विटी के और रिटर्न रेट के आर वो, और उसके बाद वैक, बस इतना करके बताओ। चलो फटाफट लिख के करो, लिख के करो, चलो लिख के करो, ओरली भी नहीं होगा। लिखो मुझे क्या चाहिए, केडी के के आर और सबका मिला करो कॉस्ट वैक। चलो फास्ट फास्ट करो।
चलो केडी तो निकाला क्या बेटा जी? केडी कितना आ रहा है? 8.4%। केई निकाला किसी ने? 19 पॉइंट, और जो केई वही के आ रहा ना 19.5। चलो वैक निकालो अभी, वैकल टेबल में सबको समझ रहा ना बेटा जी? करो करो फास्ट फास्ट करो, कर रहा था ना सबको? हाँ मैं नहीं कुछ बता रहा।
चलो वैक हुआ कि नहीं बेटा? कितनों का वैक हो चुका है, किसका बाकी है? फास्ट का बहुत स्लो करो वैक बेटा। जिनका हो गया बोले वैक कितना आ रहा है आपका? 17 पॉइंट, आगे कुछ आ रहा है? एग्जैक्ट नंबर 28। चलो बहुत बढ़िया। अब एक काम को जिसका पेंडिंग बच्चों बाद में कर लो। अब बच्चों मैं ईवा निकालने जा रहा हूँ बेटा। बोलो क्वेश्चन कौन सा बेटा जी? 5। चलो फास्ट बेटा, क्वेश्चन 5 ईवा निकालना है। ईवा को निकालना कितनी बातें चाहिए? दो। सबसे पहले क्या चाहिए? Net operating profit after tax but before interest. Sir क्या फॉर्मेट होता है? ईबीआईटी से लेस करो इंटरेस्ट, क्या मिलेगा? ईबीटी लेस करो टैक्स, क्या मिलेगा? पैट में एड बैक करो इंटरेस्ट, क्या मिलेगा? No PAT. सर यहाँ पे आपको क्या दिया बताओ सब में? ऑपरेटिंग प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, मैं डायरेक्टली पैट दिया है क्या? डायरेक्टली पैट दिया है क्या? ये कौन नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट दिया क्या बच्चों? इसे बस क्या एड बैक करना पड़ेगा? इंटरेस्ट। क्या ऐड करेंगे? इंटरेस्ट। किसका इंटरेस्ट? डेप्ट का। किसका इंटरेस्ट? डेप्ट का। डेप्ट 2000 है क्या? 2000 के डेप्ट के ऊपर 12% से कितना इंटरेस्ट आएगा? अरे झेपा क्या, डेप्ट कितना आ रहा है? 2000, उस पर 12 टक्का कितना इंटरेस्ट आएगा? 240। करो ऐड 23, पक्का ये नो पैट है, कोई दिक्कत? चलो बेटा हो गया फर्स्ट स्टेप। बोलो सर सेकंड स्टेप में क्या निकालेंगे? कॉस्ट ऑफ कैपिटल। बोलो sir how to find cost of capital? Capital employed into, पहले क्या मांगता है? Capital employed. What is the meaning of capital employed? Total capital ना बच्चों, डेप्ट इक्विटी रिजर्व सबने मिला के जो इन्वेस्ट किया वो करें कैपिटल एम्प्लॉयड। सब में दिया ना बच्चों, डेप्ट कितना है? 2000, इक्विटी 500, रिजर्व सात पांच सौ, सबने मिला कितना इन्वेस्ट किया है? 10,000, वो कौन है? कैपिटल एम्प्लॉयड। सबने कितना किया है? 10,000, वो कैपिटल एम्प्लॉयड। अरे स्पीड ठीक है क्या? फास्ट हो रहा है? एक बार अब मिला, समझा ना बच्चों?
एक बार मिला कैपिटल एम्प्लॉयड, उसे किससे मल्टीप्लाई करेंगे? वैक। किससे? वैक। वैक कितना है? Seventeen point one seven one seven, पक्का श्योरली मिला कॉस्ट ऑफ कैपिटल। सब फर्स्ट स्टेप में क्या निकाला? No PAT. सेकंड स्टेप में क्या निकाला? Cost of capital. Now can you find WACC? क्या फॉर्मूला है? नेट ऑपरे, सॉरी वैक बोल रहा, सॉरी ईवा, सॉरी माय मिस्टेक। अभी ईवा निकाल पाएंगे सर? ईवा कैसे निकालेंगे बोलो? Net operating profit after tax but before interest minus cost of capital. कितना नो पैट है,
Two four zero.
कितना कॉस्ट ऑफ कैपिटल है? 1728, कितना आएगा? 61। ये ईवा आ रहा है क्या बच्चों? पक्का? कोई दिक्कत, कोई क्वेरी? चलो शानदार, अच्छा क्वेश्चन था। अब बोलो सबको ईवा इजी लग रहा है मुश्किल लग रहा है? इजी, पक्का, श्योरली। अब देखो कुछ बच्चे बोले सर एग्जाम में इतना लेंथी क्वेश्चन आता है क्या? अब देखो मैं ऐसा क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ जो एग्जाम में बच्चों देखना, जो डिस्क्रीट जो पैटर्न था तब एग्जाम में वही क्वेश्चन 5 मार्क लाया था और एमसीक्यू पैटर्न में दो अटेम्प्ट पहले वही क्वेश्चन 1 मार्क लाया था। सेम, बस नंबर बदले थे, एग्जैक्टली क्वेश्चन सेम था बेटा। अब देखो बहुत डेंजर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 3। चलो सर सब बच्चे क्वेश्चन नंबर 3 को ध्यान से पढ़ेंगे फटाफट, इससे आपको ईवा का और एक वर्जन पता चला कैसे कैसे हम निकाल दी ईवा। क्वेश्चन 3 ध्यान से पढ़ेंगे प्लीज।
पढ़ लिया क्वेश्चन, कुछ समझा? पूरा सम पढ़ा के एंड तक? तो सम के स्टार्टिंग क्या है, एक प्रॉस्परस बैंक है, वो लोन देना चाहती है। लोन के लिए क्राइटेरिया क्या है? ईवा। अगर ईवा क्या है ग्रेटर देन जीरो तो क्या लोन मिलेगा? ईवा जीरो से बड़ा मतलब ईवा क्या आता है? पॉजिटिव, लोन मिलेगा। ईवा जीरो से क्या है? छोटा, निगेटिव, लोन नहीं मिलेगा। तो देखना क्या है, क्या यहाँ पे लोन मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। देखने के लिए पढ़ते हैं हम लोग सम का आगे वाला पार्ट, ठीक है, ओके। हाँ क्या, हाँ, पुढे पुढे जाओ, ठीक है ना। चलो सर, क्वेश्चन में देखो क्या है, average operating income after tax मतलब क्या है? नो, ये कौन है? Net operating profit after tax, समझा क्या? ये कौन है? ऑपरेटिंग मतलब ऑपरेटिंग प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, यही तो मेरा कौन है? नो पैट। नो पैट कितना दिया है? पच्चीस हजार। एवरेज टोटल एसेट कितना दिया? लास्ट तीन ईयर का एवरेज है ना, ठीक है, बोलो लास्ट तीन ईयर से ऑन एन एवरेज कितना एसेट है? सेवेंटी फाइव लाख। वैक कितना है? देखो अब तक के दोनों समय वैक निकालना था, वैक दिया है, समझा? एग्जाम ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं ना, जब कुछ नहीं करना पड़ता, सब कुछ दिया होता है, वैक दिया ना सब में। बाद में क्या दिया है? Which is applicable for all three year. और कंपनी का करंट लायबिलिटी कितना आ रहा है? फिफ्टीन लाख। अरे समझा क्या? अब सुनो बेटा, क्वेश्चन आपके सामने, मुझे क्या निकालना है बोलो ना? ईवा। बोलो ईवा को निकालने के लिए फर्स्ट स्टेप में क्या निकालेंगे? पहले क्या निकालू? No PAT, net after tax before interest. Question में नो पैट कहीं पे दिया है क्या? Net operating income after tax, ये क्या दिया है? ऑपरेटिंग इनकम आफ्टर टैक्स कितना दिया सर जी? पच्चीस लाख। तो क्वेश्चन में नो पैट दिया है क्या? बोलो हाँ या ना? क्वेश्चन बोले कि सर आफ्टर टैक्स है, इसमें इंटरेस्ट एड बैक नहीं किया है, सब में इंटरेस्ट जिक्र ही नहीं किया बेटा। इंटरेस्ट दिया तो एड बैक करो, नहीं दिया तो छोड़ दो, समझा बेटा जी? तो क्या ना इसे, यही मेरा कौन है? Net operating profit after tax before interest, पक्का। नेक्स्ट कौन होगा बताइए उसके बाद और क्या चाहिए नेक्स्ट स्टेप में? Cost of capital. Sir cost of capital कैसे निकालेंगे? कैपिटल एम्प्लॉयड इनटू, पक्का। लेकिन मुझे था बच्चों ये कैपिटल एम्प्लॉयड कैसे निकालते हैं? How to find capital employed? Asset minus liability. How to capital asset minus liability, ये पता है क्या आपको? सर अब तक के सब में क्या था? Equity share, preference share, debenture, सब मिला के कैपिटल एम्प्लॉयड। सब में यहाँ पे टोटल एसेट दिए, टोटल एसेट में से क्या लेस करोगे? लायबिलिटी। तो can you find capital employed? ये पढ़ाया क्या रेशियो में हम लोगों ने? बोलो सर कितना टोटल एसेट है?
टोटल एसेट कितना आ रहा है? 75 लाख। और लाइबिलिटी ये कौन है? 60 लाख। वो कौन है? कैपिटल एम्प्लॉयड। 60 लाख कौन है? कैपिटल एम्प्लॉयड। पक्का। इनटू क्या करेंगे? वैक। वैक कितना? 10 पर कितना आएगा? अरे जेपा क्या बच्चों, जितना भी कैपिटल एम्प्लॉयड है उसको मल्टीप्लाई करो वैक से तो क्या मिलेगा? कॉस्ट ऑफ कैपिटल। समझा क्या ना? ईवा निकाल पाएंगे? नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट 25 लाख, उसमें से कॉस्ट अगर 6 लाख क्या करोगे? लेस, कितना आएगा? 90 लाख। ईवा मिला क्या? ईवा पॉजिटिव है क्या? जीरो से बढ़ा है क्या? तो लोन मिलेगा। हो गया सम। समझा? ऐसे चलेंगे भाई, सम में चलेंगे बेटा जी। अब देखो ये सब कब बन पाएगा, कंसेप्ट क्लियर है बेटा जी। कुछ नालायक लोग कंसेप्ट पढ़ते नहीं, हर बार छोटा सम चाहिए, ठीक है ना। पहले पढ़ना सीखो, लॉजिकली पढ़ो, ठीक है ना, फिर छोटे सम भी आपसे आराम से सॉल्व हो जाएंगे। ओके, सबको समझ में आ रहा है क्या? श्योरली 100% ओके। कोई क्वेरी बेटा? तो क्या सबको ईवा समझ में आ रहा है क्या? बहुत बढ़िया। चलो सर ईवा हो गया सर। अब सर नेक्स्ट मेथड चैप्टर में पढ़ेंगे सर। अभी नेक्स्ट मेथड देखिए, अगला कंसेप्ट है। नहीं नहीं रे बेटा, नहीं रे, फोटो चाहिए, ठीक ले ले बेटा। पहले क्वेश्चन टू का निकाला फोटो, पहले वो तो निकाला फोटो, क्वेश्चन टू का निकाला फोटो, जिनको मांगता है। डन। मी काय करत नाही हे डन, उसका फोटो निकाला। डन डन, ये हो गया क्वेश्चन टू हो गया। अब sir question number five,
हमने खुद ही किया है।
okay done. अब ये क्वेश्चन कौन सा, इसके बाद क्वेश्चन कौन सा था बेटा? क्वेश्चन तीन था ना। चलो क्वेश्चन तीन का निकालो फोटो।
डन हो गया। चलो sir is end of the Eva. Sir अब अगले में पढ़ेंगे सर जी वैस। वैस मतलब वैल्यू एडेड स्टेटमेंट, वास घ्यायचा नहीं, वैस, ठीक है ना,
आज ये आज ही पढ़ा था।
कुछ भी कहीं पे। चलो सर वैस क्या कर तुम लोग, ब्रेक चाहिए दो तीन मिनट का, दस मिनट गिन के पांच मिनट, गिन के पांच मिनट, गिन के चार पांच मिनट, यहीं पे खड़ा हो, गिन चार पांच मिनट। चलो चलो चार पांच मिनट का ब्रेक, चार पांच मिनट का ब्रेक है, फटाफट चलो भाग फास्ट, बस भागते भागते जो भागता जाओ, ठीक जल्दी।
चलो लेट अस कंटिन्यू। चलो बेटा शुरू कर लेते हैं। ओके चलो बेटा अभी चैप्टर से नेक्स्ट पार्ट देखिए sir, value added statement, short form होता है वैस। सब पहले समझिए sir, what is the concept of value added statement और वैस की जरूरत क्यों पड़ती है। देखो sir, वैस is the one of the advance method reporting. अगर आपको आपके स्टेक होल्डर को रिपोर्ट करना है तो रिपोर्टिंग करने का एडवांस तरीका बच्चों क्या आता है, वैस। वैक फॉर लॉन्ग फॉर्म क्या आता है, वैल्यू एडेड स्टेटमेंट। सब पहले समझ लेते ये वैस क्यों बना। बच्चों आपने सर एक कंसेप्ट पढ़ा होगा, business entity concept. Business entity concept. Sir entity concept क्या होता है? बिजनेस अलग है और ओनर अलग है। सब बिजनेस अलग है और ओनर अलग है। बोलो हाँ या ना। ये कंसेप्ट क्या होता है? बिजनेस अलग है, ओनर अलग है। भले बिजनेस ओनर का है, भले बिजनेस ओनर का है, बट ओनर को भी बिजनेस से कुछ तो पैसा मिलना चाहिए। बोलो हाँ या ना। भले बिजनेस से मान लो कंपनी की बात करेंगे, share holder are the owners. भले शेयर होल्डर ओनर है, वो क्या बोलते हैं, भाई हम भले शेयर होल्डर है, भले हम कंपनी के ओनर है, बट कंपनी के प्रॉफिट में से कुछ हिस्सा हमको अलग से मिलना चाहिए। समझा बेटा जी? एज ए क्या मिलना चाहिए, डिविडेंड। अब सुनना बेटा, अगर इस कंसेप्ट को समझना है एक बार हम रिकॉल करते हैं concept of profit and loss appropriation. Okay, सब लोग बनाएंगे, कंसेप्ट बनाएंगे profit and loss appropriation account. अब सबको पता है सबसे पहले हम क्या बनाएंगे, ट्रेडिंग अकाउंट। क्या सर? Trading account. ट्रेडिंग से आपको क्या मिलेगा? Gross profit. ट्रेडिंग से क्या मिलेगा? ग्रॉस प्रॉफिट, पक्का। फिर क्या बनाएंगे? पीएनएल। सब पीएनएल में जीपी क्या करोगे? Brought down. सब पीएनएल में जीपी क्या करेंगे? Brought down. उस पर इनकम क्या करेंगे? ऐड। एक्सपेंस क्या करेंगे? तो क्या मिलेगा? अब देखो एक बार मिल गया नेट प्रॉफिट, उसे पीएनएल एप्रोप्रिएशन में क्या करेंगे? Brought down. बोलो हाँ या ना? एक बार मिला नेट प्रॉफिट, पीएनएल एप्रोप्रिएशन में क्या करेंगे? Brought down. अब ध्यान सुनना मेरी बात। अब यहां पे जितना भी नेट प्रॉफिट मिलेगा, कंपनी क्या करेगी, जितना भी प्रॉफिट मिलेगा उस पे से कुछ डिविडेंड क्या करेगी, प्रपोज करेगी। जितना भी नेट प्रॉफिट मिलेगा कुछ डिविडेंड क्या करेगी, प्रपोज, और जितना भी बैलेंस बचेगा वो कंपनी क्या करेगी, रिटेन करेगी। अभी टैक्स को भूल जाओ, टैक्स को भी भूल जाओ। सर कंपनी क्या करेगी, जितना भी प्रॉफिट मिलेगा, hello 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 hello, तो अच्छा ऑनलाइन एक बार चेक करो, आप यहाँ पे साउंड का इश्यू है आपके यहाँ पे? चलो ऑनलाइन में इश्यू आ रहा है साउंड का, साउंड क्लियर है, माइक इश्यू चेक, ऑनलाइन में साउंड ठीक है क्या? चलो बेटा अभी ठीक है साउंड, चलो अभी परफेक्ट है। चलो बेटा सर हम देख रहे थे पीएनएल अप्रोप्रिएशन बच्चों, सब पीएनएल अप्रोप्रिएशन क्या बोलता है? कंपनी को हर साल प्रॉफिट मिलेगा सर, जितना भी प्रॉफिट मिलेगा उस प्रॉफिट में से कुछ क्या देंगे? डिविडेंड। कुछ क्या देंगे? डिविडेंड। किसको? शेयर होल्डर को। और बाकी जो क्लोजिंग बचेगा वो कंपनी क्या करेगी? रिटेन। अब प्लीज सुनना, तो अभी तक हमारा क्या था, पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट क्या बता रहा था सर? जितना भी प्रॉफिट मिलेगा कुछ क्या देंगे? डिविडेंड। जितना भी प्रॉफिट मिलेगा उससे कुछ क्या देंगे? डिविडेंड। सर डिविडेंड किसको देंगे? मतलब ओनर्स को मिलेगा बेटा जी, और बाकी पैसा क्या करेंगे? रिटेन। रिटेन कौन कर रहा था? बिजनेस। बच्चों कौन कर रहा था? बिजनेस। हाँ या ना? तो सर अब तक हमारा जो कॉन्सेप्ट था पीएनएल अकाउंट का, वो कॉन्सेप्ट क्या बता रहा था? एक कंसेप्ट बच्चों क्या बोलते हैं, कंसेप्ट क्या होता है कि सर कंपनी के प्रॉफिट के लिए दो लोग जिम्मेदार होते हैं। कंपनी हर साल जितना भी प्रॉफिट कमाएंगे उसके दो लोग क्या होते हैं? जिम्मेदार। एक क्या होता है? ओनर, दूसरा बिजनेस खुद। सर कंपनी के प्रॉफिट के लिए कितने लोग जिम्मेदार हैं? दो। एक कौन है? ओनर, दूसरा बिजनेस मतलब कंपनी खुद। तो बट ऑब्वियसली जितना भी प्रॉफिट मिलेगा इन दोनों में बंटना चाहिए। तो कंपनी को जितना भी प्रॉफिट मिलेगा कुछ प्रॉफिट किसको दोगे? ओनर्स को, ऐसे क्या देंगे? डिविडेंड। और कुछ प्रॉफिट किसको देंगे? बिजनेस या कंपनी को एज अ रिटेन अर्निंग देंगे। समझा बेटा? तो सालों साले परंपरा चल रही थी, प्रॉफिट मिल रहा था और ओनर और बिजनेस प्रॉफिट बांट के ले रहे थे। बट सर बाद में, सब बाद में सर ये इश्यू सामने आ गया। बाद में लोगों ने बोला भाई ये तो गलत है, तुम लोग क्या बोल रहे हैं, कंपनी की ग्रोथ के पीछे, कंपनी की प्रॉफिट के पीछे दो लोग जिम्मेदार है। कंपनी के प्रॉफिट के लिए दो लोग जिम्मेदार है, कौन कौन है? ओनर और बिजनेस खुद। इसका मतलब कंपनी का प्रॉफिट सिर्फ दो लोगों को मिलना चाहिए, किसको? ओनर और बिजनेस को। बट आगे जाके जब लोगों ने थोड़ा सा ब्रॉड वे में सोचा, लोग ब्रॉड वे में सोचा, तो लोगों को पता चला कि भाई साहब कंपनी के ग्रोथ के लिए सिर्फ ये दो लोग जिम्मेदार नहीं है। हम मानते कंपनी के ग्रोथ के लिए ओनर जिम्मेदार है कि ओनर ने क्या किया, पैसा इन्वेस्ट किया। कंपनी के ग्रोथ के लिए बिजनेस जिम्मेदार है कि बिजनेस काम कर रहा है। बट इसके अलावा सर कंपनी के ग्रोथ के लिए कुछ और भी लोग जिम्मेदार हैं, जैसे कि फाइनेंस प्रोवाइडर, जिन्हें बिजनेस को क्या दिया है? फाइनेंस, जैसे डिबेंचर होल्डर, बैंक लोन, जिन्हें क्या दिया है? फाइनेंस दिया है। तो क्या फाइनेंस प्रोवाइडर की ग्रोथ का जिम्मेदार है क्या? अगर फाइनेंस प्रोवाइडर फाइनेंस मतलब पैसा देते नहीं थे तो बिजनेस कर नहीं सकते। तो मतलब बिजनेस की ग्रोथ के लिए सर नेक्स्ट जिम्मेदार कौन है? फाइनेंस प्रोवाइडर। पक्का बेटा? ऐसा कर बिजनेस की ग्रोथ के लिए सर और सर जिम्मेदार है गवर्नमेंट की पॉलिसी। क्या सर?
अरे गवर्नमेंट अच्छी पॉलिसी नहीं बनाती थी, अगर गवर्नमेंट तुमको बिजली प्रोवाइड नहीं करती थी, अगर गवर्नमेंट तुमको वाटर सप्लाई नहीं करती थी, अगर गवर्नमेंट तुमको रॉ मटेरियल ट्रांसपोर्ट करने के लिए रोड, रेलवे, ये सारे फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं करती थी, तो तुम बिजनेस ठीक से कर, तो क्या आपके बिजनेस के लिए गवर्नमेंट जिम्मेदार है क्या? उसके अलावा क्या आपके बिजनेस के लिए आपके एम्प्लॉय, आपके वर्कर जिम्मेदार है क्या? अगर एम्प्लॉय वर्कर अच्छे से काम नहीं करते थे, दिल से काम नहीं करते थे, बिजनेस ग्रो कर नहीं सकता। तो आगे जाके जो नया कॉन्सेप्ट है उसने क्या बोला कि सर बिजनेस के ग्रोथ के लिए दो लोग नहीं पांच लोग जिम्मेदार है। कितने लोग? पांच, पक्का। पहला ओनर तो है, दूसरा बिजनेस तो है, तीसरा फाइनेंस प्रोवाइडर, चौथा गवर्नमेंट और पांचवा, पांचवा कौन है? एम्प्लॉय। समझा क्या बेटा? तो एक कंसेप्ट क्या बता रहा है, बिजनेस का जो ग्रोथ हो रहा है, बिजनेस में जो वैल्यू एडिशन हो रहा है, बिजनेस में जो वैल्यू एडिशन हो रहा है, उसके पांच लोग जिम्मेदार है। तो बट ऑब्वियसली आपके बिजनेस में जो वैल्यू एडिशन हो रहा है ये पांच लोगों में बंटना चाहिए। समझा बेटा जी? ऐसा कौन बोलता है? वैल्यू एडेड स्टेटमेंट। समझा क्या बेटा? तो value added statement is nothing but the advance version of PNL account. PNL account सिर्फ क्या बोल रहा था? बिजनेस के ग्रोथ के लिए दो लोग जिम्मेदार है, ओनर और बिजनेस। ओनर को डिविडेंड दे दो और बिजनेस को बाकी पैसा दे दो, खेल खत्म करो। पर ऐसा नहीं होता है। ऐसा कौन बोल रहा है? वैल्यू एडेड स्टेटमेंट। वो बोलता है हर बिजनेस में कुछ वैल्यू एडिशन होता है, हर बिजनेस में कुछ प्रॉफिट कमाया है जाता है, जितना भी प्रॉफिट कमाया है वो उसके लिए जिम्मे कितने लोग हैं? पांच। तो प्रॉफिट पांच लोगों में बंटना चाहिए। इसी कॉन्सेप्ट से हमने बनाया वैल्यू एडेड स्टेटमेंट। बोलो हाँ या ना? देखो सर, जब भी मैं बनाऊंगा वैल्यू एडेड स्टेटमेंट, आपको थीम समझे क्या बना बता रहे? अब देखो उसको बनाएं कैसे। ऐसा कहा जाता है वैल्यू एडेड स्टेटमेंट में दो पार्टीशन है। सर सबसे पहले आपको पता होना चाहिए आपके बिजनेस में कितना वैल्यू एडिशन हुआ। आपको क्या चाहिए? आपके बिजनेस में कितना वैल्यू एडिशन हुआ। तो हम लोग क्या निकालेंगे? कैलकुलेशन ऑफ वैल्यू एडेड। हम सबसे पहले क्या निकालेंगे? वैल्यू एडेड, कितना वैल्यू एडिशन हुआ वो निकालेंगे। बोलो हाँ या ना? सर एक बार आपका वैल्यू एडिशन हो गया, अब उसे करना है क्या है? बांटना है। एक बार वैल्यू एडिशन हो गया, उसे क्या करना है? बांटना है। कितने लोगों में? पांच। उन सब में बांटना, इसे हम लोग बोलते हैं एप्लीकेशन ऑफ वैल्यू एडेड। बोलो हाँ या ना? बोलो सर वैल्यू एडेड में कितने पार्ट है? पहला पार्ट कितना वैल्यू एडिशन हो उसका कैलकुलेशन। दूसरा एप्लीकेशन वैल्यू एडिशन, मतलब उसका बंटवारा करना। फर्स्ट पार्ट क्या है? कितना वैल्यू एडिशन हुआ। सर कैसे करेंगे? सिंपली हम क्या लेंगे? इनकम। पहले क्या लेंगे? पक्का इनकम में से लेस करो एक्सपेंस, इनकम में से लेस करो। सर जब मैं इनकम की बात करता हूं सर मैं इनकम में सेल की तो बात कर, इनकम में क्या बात कर रहा सर? सेल की बात कर रहा हूं और मैं अदर इनकम भी बात कर रहा हूं। सेल से जो पैसा आ रहा है और अदर इनकम, ये सब कौन है? इनकम। इनकम से मैं क्या लेस करूंगा? एक्सपेंस में हम लोग लेस करते हैं cost of bought in, cost of bought in goods and services. ये सुनते जाओ, बाकी जरा डिटेल में अपना काम करनी है बेटा जी। सर हमें निकालना है कितना वैल्यू एडिशन हुआ, उसके लिए क्या चाहिए? इनकम से क्या लेस करेंगे? एक्सपेंस। इनकम में कौन आएगा? सेल का इनकम भी आएगा, अदर इनकम भी आएगा। लेस क्या करना है? एक्सपेंस का मतलब क्या है? Cost of bought in goods and service. आपने बिजनेस के लिए जो गुड्स लाए, बिजनेस के लिए जो मटेरियल लाया, आपने जो सर्विसेज यूज किए, इन सबका कॉस्ट क्या आता है? Cost of bought in goods of service. बेटा इस बेटा बिजनेस के लिए देखो बच्चे, बच्चों देखो, आपको मुझे पढ़ाने के लिए क्या यहाँ पे मैं नोट्स लेके आ रहा हूं क्या? ये मेरा कौन है? गुड्स है। आपको पढ़ाने के लिए सर इलेक्ट्रिसिटी कंपनी की सर्विस क्या कर रहा हूं? यूज कर रहा हूं, हाँ कि नहीं बेटा जी? आपको पढ़ाने के लिए जो ओनर है उनका प्रीमाइसेस क्या कर रहा हूं? यूज कर रहा हूं, वो भी क्या दे रहे? सर्विस। इन सभी सर्विसेज के लिए, इन सभी गुड्स के लिए कुछ ख-, पैसा पे करना पड़ता है। ये कौन है? कॉस्ट ऑफ गुड्स एंड। तो जितना भी मुझे इनकम मिलेगा उस इनकम में से मेरे सारे कॉस्ट क्या करेंगे? लेस। तो जो बचेगा तो मैं क्या बोलूंगा? मेरे पास कुछ वैल्यू एडिशन हुआ है। बोलो हाँ या ना? सिंपल है बेटा, इनकम से क्या लेस करोगे? एक्सपेंस, जो बचे वैल्यू एडिशन। अब इसका बंटवारा करना है। अब बताओ सर, जितना मान लो हमारे बिजनेस में वैल्यू एडिशन हो चुका है 200, कितना हो चुका है? इनकम में से खर्चे काटने के बाद 200 का वैल्यू एडिशन है। इस वैल्यू एडिशन के लिए कितना जिम्मेदार है? तो 200 रुपए सब में बंटने चाहिए पक्का। किस किस को? जो कुछ पैसा किसको देंगे? ओनर को देंगे। कुछ पैसा किसको देंगे? बिजनेस को देंगे। कुछ पैसा किसको देंगे? Finance provider. कुछ पैसा किसको देंगे? गवर्नमेंट को। फिर, फिर किसको देंगे?
सर ठीक है, आपने बोला सर इन पांच लोगों को देना, बट क्या देंगे? पैसा मतलब क्या देंगे? सर मुझे आता ओनर को देना है, ओनर को क्या देंगे? डिविडेंड। फाइनेंस प्रोडक्ट क्या दोगे? इंटरेस्ट। क्या दोगे? जिन्हें फाइनेंस है उन्हें क्या देंगे? इंटरेस्ट। गवर्नमेंट को क्या दोगे? टैक्स। और एम्प्लॉय को सैलरी एंड वेजेस। आपको समझ में आ रहा है मैं क्या बता रहा हूं, मैं क्या बोल रहा हूं? जिन्होंने भी यहां पे मुझे हेल्प किए इन सबको देना पड़ेगा। सर ओनर्स को क्या देंगे? डिविडेंड। फाइनेंस प्रोडक्ट को इंटरेस्ट, गवर्नमेंट को, एम्प्लॉय को, और जितना भी बचा कुचा सरप्लस है या जो भी रिजर्व है ये सब किसको मिलेगा? Business. Retain earning, surplus, all reserve किसको मिलेगा? बिजनेस को। थोड़ा बहुत समझा क्या बेटा? ऊपर जा रहा है, फिर से बताएंगे। अभी हम क्या पढ़ रहे हैं सर? वैल्यू एडेड स्टेटमेंट। क्या पढ़ रहे सर? वैस। ये क्या बता रहा है? Value added statement made up of two part. क्या क्या? कितना वैल्यू एडिशन हुआ उसे निकालो। सेकंड पार्ट उसका बंटवारा मतलब क्या है? एप्लीकेशन। कितने लोगों को बांटना है? अगर जानना है कितना वैल्यू एडिशन हुआ तो क्या करेंगे? इनकम से लेस करो एक्सपेंस। इनकम में कौन आएगा? सेल और अदर इनकम। लेस क्या करोगे? Expense. Cost of bought in goods and service, जो गुड्स से लाए, जो सर्विस लाए, उनका खर्चा क्या करोगे? लेस। तो क्या मिलेगा? वैल्यू। और जितना भी वैल्यू एडिशन हुआ उसको बांटो, उसका एप्लीकेशन। कितने लोगों में? पांच। तो फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट इन सबका टोटल मैच होना चाहिए। जितना वैल्यू एडिशन किया और जितना बंटवारा किया क्या होना चाहिए? मैच। बोलो हाँ या ना? अगर मैच हो रहा है तो आपका वैस क्या हो गया? टैली। जीपा के बच्चों अब इस पे क्वेश्चन देके सारा पार्ट समझेगा। ओके, एकदम आसान है बेटा जी, कुछ मुश्किल नहीं है। थोड़ा बहुत समझा के बच्चों मैं क्या बता रहा हूँ? अब देख, लिखने का अभी लिखना टाइम जाएगा बेटा, अब सम हो जाएगा बेटा, सम पहले एक बार सम होने दो शांति से, उसके बाद जो लिखना लिखो, मना नहीं करूंगा। चलो सर फर्स्ट क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए। मैं सुनो, फर्स्ट में बनाना है क्या? To prepare value added statement. मैं चाहता हूँ फर्स्ट सम में एक एक पार्ट लास्ट अच्छे से पढ़िए, नाम पढ़ लो अच्छे से। कुछ नाला बोले सब बाउंसर क्या बेटा, अभी तो मैंने पढ़ाई नहीं बेटा, ठीक है ना, ध्यान दो। अभी सिर्फ मैंने बताया क्या बता, फट सम करेगा पूरा समझेगा। इतना कम पेशेंस कैसे है तुम लोगों मेरे, और इतना फटाक समझ में आता था बेटा जी, तो अपन साइंटिस्ट बनते थे ना, कुछ आइंस्टाइन न्यूटन बनते थे ना बेटा, टाइम लगता है हर चीज समझने के लिए।
पहले सम तो नहीं दो, पहले कंसेप्ट खत्म, उसके बाद डिसाइड करो ना कि समझा कि नहीं समझा है। चलिए पढ़ लिया क्या आप लोगों ने? उसके बाद ये वाला पार्ट पढ़ लो। तो पढ़ा बेटा जी। आप नाउ लिसन टू मी, यहाँ पे क्या दिया शॉर्ट बता रहा हूँ सर। यहाँ पे क्या दिया सर? इनकम, ये इनकम दिया पहले सर, इनकम से क्या लेस करेंगे? एक्सपेंस, तो आपको क्या मिला है? प्रॉफिट। इनकम से लेस करो एक्सपेंस, आपको क्या मिला है? प्रॉफिट। ये सब दिया है सर। अब देखो सर, इससे मुझे बनाना है क्या है? Value added statement. अब शांति से अगले पंद्रह मिनट के लिए जो बता रहा सुनते जाओ। फर्स्ट सम में बेटा जी आपको पचास लेकर साठ परसेंट क्रेडिट आ जाएगी। जिस टाइप का मैं और एक क्वेश्चन करूंगा आपको पूरा हंड्रेड परसेंट समझे, मेरी गारंटी बेटा जी, ठीक है? फोकस करेंगे। सर मुझे बताइए, इनकम से क्या लेस किया है? एक्सपेंस। क्या दिया है? प्रॉफिट। ये दिया है मेरे को प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट दिया है। इसे मुझे करना है क्या है? I have to prepare value added statement. चलो पहले मुझे बताइए वैल्यू एडेड स्टेटमेंट में कितने पार्ट है? दो। पहला कैलकुलेशन ऑफ वैल्यू एडेड, कितना वैल्यू एडिशन हुआ वो निकालो। सेकंड पार्ट में उसका बंटवारा, मतलब एप्लीकेशन वैल्यू एडेड। सब मुझे बताइए तो क्या नहीं से कितना वैल्यू एडिशन हुआ ये फर्स्ट पार्ट में जाएगा, और जो बंटवारा कर रहे एप्लीकेशन वो पार्ट टू में, बंटवारा वो पार्ट टू में। देखो जब मैं क्वेश्चन पढ़ूंगा, क्वेश्चन पढ़ूंगा आप मुझे बताएंगे सर क्या इसमें से कोई पैसा फाइनेंस प्रोडक्ट को जा रहा है क्या, कोई पैसा गवर्नमेंट को जा रहा है क्या, कोई पैसा ओनर को जा रहा है। अगर कोई पैसा ओनर को जाएगा, बोल रुको सर रुको, ये पैसा किसको जा रहा है? ओनर। सर रुको, ये पैसा किसको जा रहा है? Finance provider. ऐसा रोकने का मेरे को बताएंगे पक्का। सर कितने लोगों को देना पैसा? पांच। ध्यान रखो, कौन है पांच लोग? ओनर, फिर बिजनेस, फिर फाइनेंस प्रोवाइडर, फिर गवर्नमेंट, फिर एम्प्लॉय। पक्का ये पांच लोग दिमाग में रखना, ठीक है ना, इनको कुछ तो मिलने वाला है। ओके चलो, सबसे पहले कौन है सर?
इनकम, इनकम में कौन है? सेल। इनकम में कौन है? सेल। पक्का। सेल में क्या ऐड करो? अदर इनकम, तो क्या मिलेगा? Total income. ये थोड़ा हिल गया क्या अमाउंट? चलता, कोई दिक्कत नहीं। तुम्हारा दिमाग वैसे हिला हुआ है पहले से, क्या फर्क पड़ रहा है, ठीक है ना। सर सेल में ऐड करो अदर इनकम, तो क्या मिलेगा? Total income. इनकम से लेस क्या करोगे? एक्सपेंस। अरे अब तक तो कुछ बंटवारा हुआ था क्या? सुधिया नहीं ना, अब तो पैसा आ रहा है, सिर्फ इनकमिंग था, ठीक है। लक्ष्मी आ रही थी, अब जाएगी लक्ष्मी, ठीक है बेटा। हाँ, अब सर क्या हो गया? एक्सपेंस खर्चा करना अपने को। पहला कौन है? ऑपरेटिंग कॉस्ट। किसको दे रहे क्या? हाँ दे रहे। अब देखो कहां पे बता रहा सर, ऑपरेटिंग कॉस्ट कितना है? 21,250 है क्या? नालायक को नीचे इंफॉर्मेशन पढ़ना, इंफॉर्मेशन 2 को पढ़ो, क्या दिया है? मन में पढ़ा तो भी चलेगा। क्या दिया है? Operating cost include 82,50,000 as a wages. क्या बोल रहे हैं? ऊपर जो ऑपरेटिंग कॉस्ट है ना बच्चों, ये सारे अमाउंट थाउजेंड में क्या? ये सारे अमाउंट थाउजेंड में, ये 24,400 थाउजेंड है, ये 508 थाउजेंड है, तो इसको भी लिखना पड़ेगा थाउजेंड। बड़ा मुझे आता हूं, ऊपर जो ऑपरेटिंग कॉस्ट है ना, कितना ऑपरेटिंग कॉस्ट है? 21,250। कितना ऑपरेटिंग कॉस्ट है? 21,250। क्या बोल रहे हैं? दिस ऑपरेटिंग कॉस्ट इंक्लूड, इस ऑपरेटिंग कॉस्ट में कौन है? 8250। आगे के 3 जीरो भूल जाओ। इस ऑपरेटिंग कॉस्ट में 8250 किसका पैसा है? वेजेस का, सैलरी का और अदर बेनिफिट, जो किसको मिलेगा? एम्प्लॉय को। किसको मिलेगा? तो बताओ टोटल ऑपरेटिंग कॉस्ट कितना है? 21,250। इसमें से
Eight
82 किसको मिलेगा? एम्प्लॉय। किसको मिलेगा? एम्प्लॉय। मैंने ई लिखा, ई फॉर एम्प्लॉय, और बाकी कौन है? अदर खर्चा। बाकी कौन है? अदर कितना है? अरे झेपा क्या बच्चों? सर 21,250 के ऑपरेटिंग कॉस्ट में से 825 किसको मिल रहा है? एम्प्लॉय। और अदर कितना मिल रहा है? हमारे काम का कौन सा है? एम्प्लॉय। जो एम्प्लॉय को मिलेगा वो पार्ट 1 है पार्ट 2? जो एम्प्लॉय को मिलेगा कौन है? एप्लीकेशन, वो पार्ट 2। मैंने उसको क्या लिखा? ई फॉर एम्प्लॉय। अरे झेपता है क्या? पक्का। फिर बोलो एक्साइज ड्यूटी किसको दे रहे? एक्साइज ड्यूटी गवर्नमेंट को दे रहे सर? नहीं बोलेंगे क्योंकि इनडायरेक्ट टैक्स है। सर गवर्नमेंट का हम लोग क्या देंगे? डायरेक्ट टैक्स। क्या देंगे सर? पक्का एक्साइज ड्यूटी नहीं देंगे। नेक्स्ट कौन है? इंटरेस्ट ऑन बैंक ओवरड्राफ्ट।
किसको मिल रहा है? फाइनेंस। अब सुन नालायक को, फाइन फाइनेंस अपने क्या है सर? इंटरेस्ट किसको मिल रहा है? Finance provider. Sir finance provider मतलब ऐसे लोग जिनको हमने कैसे दिया है? लॉन्ग टर्म के लिए। सर क्या बोलते हैं? ऐसे लोग जिनको किसके लिए दिया है? Long term. सो दोबारा बताए, वो आर द फाइनेंस प्रोवाइडर जिनको क्या दिया है? जिन्हें लॉन्ग टर्म के लिए फाइनेंस दिया है ना, जिन्हें लॉन्ग टर्म के लिए फंड दिया है, वो करे फाइनेंस प्रोवाइडर। पहले चेक करो क्या बैंक ओवरड्राफ्ट लॉन्ग टर्म के लिए मिला है शॉर्ट टर्म। अगर बैंक ओवरड्राफ्ट लॉन्ग टर्म के लिए मिला होगा तो ये फाइनेंस प्रोवाइडर है, इनका पैसा कहां पे आएगा? Finance provider. शॉर्ट टर्म है तो ये नहीं है। अरे समझा क्या? बोल कुछ हिंट बोला है क्या? क्या बोला है? इंफॉर्मेशन थ्री में दिया क्या? बैंक ओवरड्राफ्ट इज टेम्पररी। क्या बात करो, टेम्पररी है? अगर सर बैंक ओवरड्राफ्ट क्या है? टेम्पररी, इसका मतलब वो लॉन्ग टर्म नहीं है, तो फाइनेंस प्रोवाइडर नहीं है। अरे झेपता है का? फिर इंटरेस्ट और डिबेंचर, डिबेंचर लॉन्ग टर्म है क्या? आर दे फाइनेंस प्रोवाइडर? बोल हाँ या ना। नेक्स्ट कौन है? प्रॉफिट बिफोर डेप्रिसिएशन। कौन है? प्रॉफिट बिफोर। अब बताओ डेप्रिसिएशन किसको मिल रहा है क्या? नहीं। फिर को क्या मिलेगा? Profit before tax. Profit before tax, उसमें से लेस क्या करेंगे? Provision for tax. Sir tax किसको मिलेगा? सर टैक्स किसको मिलेगा? किसको मिलेगा सर जी? गवर्नमेंट। बोलो हाँ या ना? पक्का। उसका नेक्स्ट कौन है सर जी? प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, ऐसे बैलेंस फिगर ना बेटा जी। नेक्स्ट क्या है? प्रपोज डिविडेंड किसको मिल रहा है? किसको मिल रहा है? ओनर्स को। डिविडेंड किसको मिलेगा? ओनर। और उसका क्या बचा? रिटेन अर्निंग। जितना किसने रिटर्न किया है? बिजनेस ने। अरे समझा क्या बच्चों? अब थोड़ा दिमाग में जा रहा है क्या बेटा? पक्का श्योरली थोड़ा समझ में आ रहा है मैं क्या बता रहा हूँ बेटा जी? बोलो ऑपरेटिंग कॉस्ट में से एट टू फाइव किसको मिल गया? एम्प्लॉय। फिर क्या पे? एक्साइज ड्यूटी। फिर क्या पे किया? इंटरेस्ट। दो इंटरेस्ट है, बैंक ओवरड्राफ्ट टेम्पररी है, वो हमारे फाइनेंस प्रोवाइडर नहीं है। डिबेंचर क्या है? लॉन्ग टर्म। आधे फाइनेंस प्रोवाइडर, उनको जो इंटरेस्ट दिया वो किसको मिलेगा? Finance provider. फिर उससे क्या मिला? प्रॉफिट बिफोर डेप्रीसिएशन, वो बैलेंस फिगर है, उससे लेस करो डेप्रीसिएशन तो क्या मिलेगा? प्रॉफिट बिफोर टैक्स, वो बैलेंस फिगर है, उससे लेस क्या करोगे? Provision for tax. टैक्स किसके दे रहे? गवर्नमेंट। तो क्या मिलेगा? प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, वो बैलेंस फिगर है, उस पर से क्या दे रहे? डिविडेंड। किसको? ओनर को मिल रहा है क्या? और बचा कुछ रिटेन अर्निंग किसको मिलेगा? बिजनेस। पक्का बच्चों? बाकी इंफॉर्मेशन कुछ काम करनी है, sale represent net sale after adjusting discount, कुछ काम करे वो टाइम पास के लिए। अब मुझे बनाना क्या है? वैस। सबका मीनिंग समझा बच्चों? अब सुनो बेटा, अगर मुझे वैस बनाना है, मैं हेडिंग दूंगा statement of value added, statement of value added. Sir वैस को हम लोग कितने पार्ट में बनाएंगे? पार्ट वन में क्या लिखेंगे? Calculation of value added. Part one में कौन आएगा? कैलकुलेशन ऑफ वैल्यू एडेड, कितना वैल्यू एडिशन हुआ है, पक्का? सब पार्ट वन में क्या करेंगे? Calculation of value added. अगर आपको देखना है कितना वैल्यू हुआ है, सिंपल ट्रिक बताऊं, what is the meaning of value addition? Income में से एक्सपेंस काटने के बाद, इनकम एक्सपेंस काटने के बाद जो बचा वो कौन है? Value addition. बट सुनो, क्या क्वेश्चन में इनकम दिए क्या, एक्सपेंस दिए क्या? तो बोले सर इनकम में से लेस करते एक्सपेंस, जो बचेगा कौन है? Value added. बट सर इस पूरे स्टेटमेंट में जो खर्चे थे ना, कुछ खर्चे किसको दे रहे? फाइनेंस प्रोवाइडर, कुछ किसको दे रहे? ओनर, कुछ गवर्नमेंट। और ये जो ओनर को दे रहे, जो गवर्नमेंट को दे रहे, जो फाइनेंस को दे रहे, ये सारी बातें कहां पे आएगी? पार्ट टू में। कहां पे आएगी? पार्ट टू में। अरे समझा क्या बच्चों? जब भी तुम पार्ट वन बनाओगे, पार्ट वन मतलब क्या है? कितना वैल्यू एडिशन हुआ, उसमें के लिए सबसे पहले क्या लोगे? इनकम, उससे लेस क्या करोगे? इनकम में से सारे खर्चे लेस करो, पर ऐसे खर्चे लेस मत करो जो कहां पे आएंगे? पार्ट टू, कि उनको कहां पे लिखना? पार्ट टू में। उनके लिए पार्ट वन में कोई भी जगह नहीं है। अरे कलता है का मुझे क्या देखना है? कितना वैल्यू एडिशन हुआ है। ओके, क्या चाहिए सर जी? कितना वैल्यू एडिशन हुआ है, पक्का? ओके, कितना वैल्यू एडिशन हुआ है, पक्का बच्चों? अब मुझे बताओ बच्चों, उसके लिए क्या करें? इनकम से क्या लेस करेंगे? एक्सपेंस। बोलो पहले क्या लिखना है? इनकम। इनकम में कौन है? सेल है क्या और अदर इनकम है क्या? बोलो सेल कितना है सर? 24,400। अदर इनकम कितना है? दोनों मिला के ये सर टोटल इनकम है क्या? सर टोटल इनकम से क्या लेस करेंगे? एक्सपेंस। सर ये टोटल इनकम है, क्या लेस करेंगे? एक्सपेंस। एक्सपेंस में कौन कौन है? एक्सपेंस में कौन है? Operating cost. Sir total income से क्या लेस करोगे? एक्सपेंस। एक्सपेंस में कौन है? ऑपरेटिंग कॉस्ट। कौन है सर? ऑपरेटिंग कॉस्ट में ऑपरेटिंग कॉस्ट कितना है? 21,250 है क्या? ऑपरेटिंग कॉस्ट 21,250 लू क्या? क्यों नहीं? इसमें से 825 तो किसको देना है? एम्प्लॉय। और जो एम्प्लॉय को देना वो कहां पे आएगा? पार्ट वन या पार्ट टू? तो पार्ट टू की बातें यहां पे नहीं आएगी। अरे समझा क्या? बोलो ऑपरेटिंग कॉस्ट कितना है? बोलो ऑपरेटिंग कॉस्ट कितना बच्चों? 21,250। उसमें से क्या मत लो एम्प्लॉय का, तो अदर लू क्या कितना है?
अरे स्पीड ठीक है क्या? ये कौन है? ऑपरेटिंग कॉस्ट है। नेक्स्ट कौन है बताइए? एक्साइज ड्यूटी। कितना एक्साइज ड्यूटी है?
Triple one zero.
Triple one zero. Next कौन है? इंटरेस्ट ऑन बैंक ओवरड्राफ्ट।
Seventy five.
समझा क्या? कितना इंटरेस्ट है?
Seventy five.
नेक्स्ट कौन है? कौन है sir ji? Interest on debenture किसको देंगे? फाइनेंस प्रोवाइडर। वो कहां पे जाएगा? पार्ट टू में। तो पार्ट वन में प्रॉफिट बिफोर डेप्रिसिएशन कौन है? बैलेंस फिगर छोड़ दो। फिर कौन है? डेप्रिसिएशन। फिर कौन है सर? डेप्रिसिएशन। कितना डेप्रिसिएशन है?
Four zero five.
फोर जीरो फाइव। अब सुनो सर, डेप्रिसिएशन में भी दो कंसेप्ट है। सुनो बेटा सर, वैस के दो टाइप होते हैं। एक होता है ग्रॉस वैल्यू एडेड स्टेटमेंट और दूसरा होता है नेट। ओके बेटा, एक होता है ग्रॉस वैल्यू एडेड, दूसरा क्या होता है? नेट वैल्यू एडेड। जब भी मैं बात करूंगा ग्रॉस वैल्यू एडेड, तो ग्रॉस वैल्यू एडेड में यहां पे इनकम से डेप्रिसिएशन मत लेस करो। ग्रॉस में इनकम से डेप्रिसिएशन लेस मत करो। ओके बेटा जी, ग्रॉस कंसेप्ट क्या बोलता है? ऐसा हम बिलीव करते हैं, ग्रॉस क्या बोलता है? डेप्रिसिएशन यहां पे लेस मत करो। हम लोग यहां पे लेस नहीं करेंगे तो पार्ट टू में लेना पड़ेगा। अगर डेप्रिसिएशन यहां पे लेस नहीं करेंगे तो पार्ट टू में लेना पड़ेगा। तो ग्रॉस कंसेप्ट क्या बोलता है? डेप्रिसिएशन यहां से लेस मत करो, पार्ट टू में लीजिए। बट पार्ट टू में किस कहां पे लेंगे? डेप्रिसिएशन क्या ये ओनर को मिल रहा है? क्या डेप्रिसिएशन फाइनेंस प्रोवाइडर को मिल रहा है? क्या गवर्नमेंट मिल रहा है? किसको मिल रहा है? बिजनेस को। सर कैसे कैसे सर? बिजनेस को डेप्रिसिएशन मिल रहा है मतलब क्या है? सब बिजनेस एसेट का इस्तेमाल करे, बिजनेस मशीन का इस्तेमाल करे, तो उनको क्या मिला? डेप्रिसिएशन। अरे समझा क्या? अगर डेप्रिसिएशन पार्ट टू में लेना होगा तो कहां पे आएगा? कहां पे बच्चा आएगा? बिजनेस। अरे समझा क्या नालायक हो? लेकिन अभी मैं किससे कर रहा हूं? ग्रॉस या नेट से? जब नेट से करूंगा तो डेप्रिसिएशन यहीं पे क्या करूंगा? लेस। ये मैं क्यों बता रहा हूं? अगर मान लो किसी बुक में कहीं पे आपने देखा होगा सर डेप्रिसिएशन यहां पे लेस नहीं किया है, तो डेप्रिसिएशन कहां पे? ओनर के उसमें लिखा है, तो कुछ में भी कुछ गलत नहीं है। वो कौन है? ग्रॉस कंसेप्ट। क्या सर? उसे ग्रॉस वैस बोलते हैं। अभी हम क्या बोल रहे हैं? नेट। और नेट कंसेप्ट में डेप्रिसिएशन यहीं पे लेस करना पड़ेगा, वो पार्ट टू में नहीं आएगा। आपको समझा क्या? आपको पता चलना चाहिए क्या सर पढ़ा रहे, समझा क्या बेटा? तो मैं डेप्रिसिएशन लेस कर रहा हूं क्या? पक्का सर। इनकम से क्या लेस करेंगे? एक्सपेंस। एक्सपेंस में कौन आएगा? ऑपरेटिंग कॉस्ट, एक्साइज ड्यूटी, फिर इंटरेस्ट, फिर कौन आएगा? डेप्रीसिएशन। नेक्स्ट कौन आएगा? प्रोविजन फॉर टैक्स, कहां पे आएगा? गवर्नमेंट। पार्ट वन है पार्ट टू। डिविडेंड किसको? ओनर। पार्ट वन है पार्ट टू। रिटेन अर्निंग किसको मिलेगा? बिजनेस। कहां पे? पार्ट वन है पार्ट टू। अरे समझा क्या? पार्ट टू की बात है हमको नहीं चाहिए। अरे कलते का ये जो इनकम है, इस इनकम से सारे खर्चे क्या करोगे? लेस करो बच्चों। इनकम कितना है? 24,908, उसे खर्चे क्या करोगे? लेस। क्या मिलेगा? वन जीरो पक्का। इनकम से क्या लेस करोगे? एक्सपेंस। यही मेरा कौन है? वैल्यू एडेड। इतना मेरे पास वैल्यू एडिशन हुआ। बोलो हाँ या ना? कोई मुश्किल था क्या बेटा? बस पार्ट टू की बातें लिखी नहीं है, खत्म। बाकी क्वेश्चन वही है ना। क्वेश्चन इनकम लिखा था लिखा, एक्सपेंस लिखा था लिखा, डिफरेंस निकाला, बस क्या लिखा नहीं, पार्ट टू की बातें नहीं लिखी। इनकम से लेस करो एक्सपेंस, तो आपको क्या मिला? Value added. सर जितना वैल्यू एडिशन है उसको बांटना पड़ेगा। बोलो हाँ या ना? उससे हम क्या बोलते हैं? एप्लीकेशन। अब मैं इसका पार्ट टू करूं क्या? पार्ट टू इसके बाजू में करूं? बोलो सर पार्ट वन में क्या निकाला, कितना वैल्यूएशन हुआ। पार्ट टू में क्या करना उसका एप्लीकेशन, उसका बंटवारा। कौन बताएगा कितने लोगों में बांटना है? पहले कुछ किसको मिलेगा? ओनर। फिर कुछ किसको मिलेगा? बिजनेस को। कुछ मिलेगा गवर्नमेंट, कुछ मिलेगा फाइनेंस प्रोवाइडर, और कुछ पक्का। इन सबको जो देना है वो कौन है? हमारा एप्लीकेशन है। बोलो सबसे पहले किसको देना है? ओनर को। क्या देंगे? मार्किंग क्या था? कहते स्टार्टिंग देखो, पहले एम्प्लॉय के ई, एम्प्लॉय को क्या दे रहे? वेजेस। कितना दे रहे? 8250। एम्प्लॉय को कितना मिला? 8250। सो ई के बाद नेक्स्ट मार्किंग कौन है बताओ? एफ। एफ मतलब फाइनेंस प्रोवाइडर। क्या मिल रहा है? Interest on debenture. एफ मतलब किसको? फाइनेंस। क्या मिला? इंटरेस्ट। कितना मिल रहा है? 1200। अरे झेपता है का? फिर मुझे बताओ जी मतलब किसको देना है? गवर्नमेंट। क्या देना है? टैक्स। कितना? 300। सर गवर्नमेंट क्या देना है? टैक्स। कितना?
Three twenty.
कहां पे गया वो? 320 ना। नेक्स्ट मुझे बताओ बिजनेस को क्या मिलेगा? जितना भी पैसा रिटेन किया ना, रिटेन प्रॉफिट, वो किसको मिलेगा? बिजनेस। कितना मिलेगा? और फिर ओनर को क्या मिलेगा? ओनर को क्या मिलेगा? डिविडेंड। कितना आएगा? 48। जीपा क्या बेटा कितना आ रहा है?
टैली हो रहा है क्या? जितना वैल्यूएशन हुआ था उतना बंटवारा हो रहा है क्या? अब इजी है मुश्किल है? पक्का? तो मुझे लगता है कि अभी एटलीस्ट से आपको फिफ्टी समझा बेटा होगा, मैं पूरा एक्सप्लेन आधा तो समझा बेटा जी, जिनको अभी भी आधा नहीं समझ चिंता मत करो, अपन इस पर और एक क्वेश्चन देके पूरा समझेगा। चलो इस पर लास्ट का क्वेश्चन, क्वेश्चन कौन सा बेटा जी? फोर। सेम टाइप का बस नंबर बदले। चलो फटाफट क्वेश्चन फोर को देखो। क्वेश्चन फोर में भी क्या दिया? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। साथ में पढ़ना है क्या? बस एक काम करो बच्चों, लास्ट की इंफॉर्मेशन पढ़ के निकालो। फर्स्ट पार्ट में क्या दिया है? सेल। सेकंड पार्ट क्या होता है? ऑपरेटिंग कॉस्ट में 82 का कौन है? वेजेस, जो किसको मिलेगा? एम्प्लॉय। वो 82 है, कौन वेजेस किसको मिलेगा? एम्प्लॉय। और बैंक ओवरड्राफ्ट क्या है? टेम्पररी, पर लॉन्ग टर्म, तो फाइनेंस प्रोवाइडर नहीं है। अरे समझा क्या? सम को पढ़ रहे, सम को पढ़ते मार्किंग करना पड़ेगा। किसके लिए मार्किंग? पार्ट वन के आइटम के लिए या पार्ट टू के आइटम के लिए? Part one. आशना बोल रहे सर लास्ट टाइम आंसर अलग था बेटा, मैं वही तो बता रहा, वो डेप्रीसिएशन वाला था, मैं वही तो इसलिए तो मैंने बताया। सुनते कहाँ पे हो रहे बेटा, समझा क्या? इसलिए मैंने ग्रॉस नेट सब मैंने बताया। सुनते जाओ सुनते जाओ। हम्म, ये मुझे पता था ये आंसर कोई पूछेगा, इसलिए मैंने पहले बता दिया था। चलो सर एक अभी मार्किंग बेटा करेंगे। चलो बताओ सबसे पहले क्या होगा? सेल किसको दे रहे क्या? अदर किसको दे रहे क्या बेटा जी? इनकम से क्या लेस करेंगे? एक्सपेंस। इनकम से क्या लेस करेंगे? एक्सपेंस। एक्सपेंस में सबसे पहले कौन आएगा? Operating cost. बोला सर ऑपरेटिंग कॉस्ट ये आई थिंक ट्रिपल टू है ना, तो अमाउंट हिल गए। ऑपरेटिंग कॉस्ट किसी को दे रहे? ऑपरेटिंग कॉस्ट दे रहे क्या? ऑपरेटिंग कॉस्ट ट्रिपल टू है क्या? उसमें से कितना एटी टू किसको मिल रहा है? एम्प्लॉय। और बाकी अदर कितना है? सर ट्रिपल टू में एटी टू किसको दिया? एम्प्लॉय को। कितना बचा है? किसको दिया? अदर। कोई पार्ट टू में जा रहा है क्या? जो एम्प्लॉय को दे रहे पार्ट टू में, बाकी बचेगा पार्ट वन। अरे झेपा क्या? एक्साइज ड्यूटी किसको किसको देना है क्या बेटा? नहीं है, क्योंकि उसको हम क्या बोलेंगे सर? इनडायरेक्ट मानेंगे। बोलो हाँ या ना? नेक्स्ट कौन है? Interest on bank overdraft. Are they finance provider? Bank overdraft कौन है? टेम्पररी, लॉन्ग टर्म, तो फाइनेंस प्रोवाइडर नहीं है। नेक्स्ट डिबेंचर का इंटरेस्ट क्या है? Are they finance provider? पक्का? इसको एफ लिखू क्या?
नेक्स्ट, उससे क्या मिलेगा? प्रॉफिट बिफोर। इसका एक बार अमाउंट बताओ, ये इधर है, एक साइड कितना बच्चों? ग्यारह पॉइंट बीस है। इंटरेस्ट ऑफ बैंक ओवरड्राफ्ट एक है, इंटरेस्ट ऑफ डिबेंचर पंद्रह है, और इस सबका टोटल ना बच्चों, इनकम से लेस करो एक्सपेंस, क्या मिलेगा? प्रॉफिट बिफोर टैक्स। इनकम से लेस करो एक्सपेंस, क्या मिलेगा? प्रॉफिट बिफोर टैक्स। वो balance figure, sorry profit before depreciation, वो बैलेंस फिगर है क्या? उससे लेस करो डेप्रीसिएशन, वो पार्ट टू में आएगा। डेप्रीसिएशन पार्ट टू में कब आता है? अगर हम क्या यूज करें? ग्रॉस। अब मैं किससे कर रहा हूं? नेट। नेट से करेंगे, डेप्रीसिएशन पार्ट टू में का पार्ट वन में जाएगा। उससे क्या मिला? प्रॉफिट बिफोर टैक्स। उससे क्या लेस करेंगे? टैक्स का प्रोविजन। टैक्स किसको दिया? गवर्नमेंट। पार्ट टू में जाएगा। फिर उससे मिला profit after tax, balance figure छोड़ दो। उससे क्या पे किया? डिविडेंड। किसको पे किया? ओनर को। और रिटेन अर्निंग किसको दिया? बिजनेस। समझा क्या बेटा जी? पक्का? कोई दिक्कत? सब इसे कंफर्टेबल है? चलो, ये बोले सर ग्रॉस नेट वाला कैसे पहचाने बेटा जी? ये एग्जाम मेंशन करेंगे ना कि ग्रॉस से निकालो नेट से निकालो। बड़े एग्जाम में अगर ग्रॉस से निकालने बोला है तो डेप्रीसिएशन पार्ट वन में नहीं आएगा, ग्रॉस में डेप्रीसिएशन लेस मत करो। और एग्जाम में अगर नेट से करने बोला है तो डेप्रीसिएशन क्या करो? लेस करो। चिंता मत करो बेटा, एग्जाम मेंशन करेंगे ना, मैं अभी आपको नेट से करके बताया मैंने, बट एग्जाम मेंशन करेंगे, चिंता मत कीजिए, ठीक है। सारे मार्किंग हो गए बच्चों? मुझे जहां जहां पे जो पार्ट टू में जाएगा, जो पार्ट टू में जाएगा उसको मार्किंग किया है क्या हम लोगों ने? पक्का? समझो बताओ, जो फाइनेंस एफ का मार्किंग किया है, जो गवर्नमेंट का मार्किंग किया है, फिर ओनर का जो मार्किंग किया है, ये सब का क्या कहां पे? पार्ट टू में। तो पार्ट टू के आइटम छोड़ के बाकी सब कहां पे आएगा? पार्ट वन में। अरे समझा क्या? अब हम बना रहे वैस। क्वेश्चन में कौन सा है? हेडिंग देंगे स्टेटमेंट ऑफ वैस। सब वैस का लॉन्ग फॉर्म क्या है? Value added statement. कितने पार्ट बनता है? पहले पार्ट वन में क्या होगा? कैलकुलेशन ऑफ वैल्यू एडेड, कितना वैल्यूएशन हुआ, बाद में करेंगे बंटवारा। वैल्यू एडिशन निकालने के लिए हम यूज करेंगे इनकम स्टेटमेंट, उसमें से बस क्या नहीं लेंगे, पार्ट टू की बातें नहीं लेंगे, बाकी फॉर्मेट क्या होगा? सेम। इनकम से लेस करो एक्सपेंस, इनकम से लेस करो एक्सपेंस। इनकम में पहले कौन है? सेल। सेल कितना है और अदर इनकम कितना है? बोलो, इनकम में कौन है? सेल कितना है और अदर इनकम, दोनों मिला के क्या मिलेगा? टोटल इनकम टू सिक्सटी आ रहा है क्या? ये टोटल इनकम से क्या लेस करोगे? एक्सपेंस। बोलो तो एक्सपेंस में कौन कौन आएगा?
Operating cost. Sir operating cost पूरा का पूरा आएगा, उसमें से कुछ कौन था? एम्प्लॉय का वेजेस, वो जाएगा पार्ट टू में। ऑपरेटिंग कॉस्ट कौन सा आएगा? एम्प्लॉय का वेजेस या अदर? क्यों एम्प्लॉय वाला पार्ट कहां पे आएगा? पार्ट टू में। वो छोड़ के कितना बचा है? 140, वो अदर में गया क्या? पक्का? नेक्स्ट कौन है बताइए? एक्साइज ड्यूटी कितना आ रहा है? 11.20। नेक्स्ट कौन है बताइए? बोलो ना। इंटरेस्ट ऑन बैंक ओवरड्राफ्ट, ये सब पार्ट वन में आएंगे ना। इंटरेस्ट ऑन बैंक ओवरड्राफ्ट कितना है? 1 है। उसका नेक्स्ट कौन है? इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर कहां पे गया? पार्ट टू में, छोड़ दो। प्रॉफिट तो बैलेंस फिगर है। डेप्रिसिएशन लिखू क्या? कि डेप्रिसिएशन कितना है? 4.1। पक्का? उससे क्या मिला? Profit before tax, balance figure है। बाकी टैक्स प्रोविजन कहां पे गया? पार्ट टू। डिविडेंड कहां पे गया? पार्ट टू। रिटर्न कहां पे गया? पार्ट टू। झेपा क्या हो गया पार्ट वन? अरे समझा क्या? पहले पार्ट टू के मार्किंग करने का, पार्ट टू के मार्किंग छोड़ के बाकी सब कहां पे आएगा? पार्ट वन में। उससे क्या मिलेगा? वैल्यू एडेड। इनकम कितना है? 260। उससे सारे खर्चे क्या करो? लेस, कितना आएगा? इतना वैल्यूएशन हुआ है क्या? एक बार मिलेगा वैल्यू एडेड। अब इसका क्या करेंगे? बंटवारा, मतलब application, application of value added. कौन बताएगा वैल्यू एडेड कितने लोगों को बांटना है? पांच। बोलो कौन कौन? पहले किसको देंगे? ओनर। फिर किसको देंगे? बिजनेस। फिर, फिर किसको देंगे? फाइनेंस प्रोवाइडर। फिर किसको देंगे? गवर्नमेंट को। फिर एम्प्लॉय को। समझा क्या बेटा जी? पक्का? कोई दिक्कत? सिर्फ पांच को देना है क्या? स्पीड ठीक है। सबके मार्किंग हमने किए थे क्या? बताओ सर, मार्किंग देख के बताइए। आ, पहले कौन है सर? कौन है? ऑपरेटिंग कॉस्ट ना। ऑपरेटिंग कॉस्ट में 82 किसको देना है? सो ऑपरेटिंग कॉस्ट में 82 किसको दिया? एम्प्लॉय। ई का मार्क था। उसका नेक्स्ट कौन है बताओ सर? इंटरेस्ट किसको देना है? फाइनेंस प्रोवाइडर। कितना इंटरेस्ट देना है? 15। किसको दिया? फाइनेंस प्रोवाइडर को। बोलो हाँ या ना। नेक्स्ट कौन है बताइए सर? टैक्स किसको दिया? गवर्नमेंट। कितना दिया? 2.4। नेक्स्ट कौन है? डिविडेंड किसको दिया? ओनर। कितना? 0.30, बराबर ना। और बाकी रिटर्न किसको दिया? बिजनेस। कितना दिया है? 4। सबको झेपा क्या बेटा?
सबका सब 103 पॉइंट। क्या जितना वैल्यूएशन हुआ था उतना बंटवारा हो रहा है क्या? खत्म, सम खत्म। कोई मुश्किल है बेटा जी? It is end of the chapter. सबको समझा के बेटा जी? कॉन्फिडेंस आ रहा है बेटा इसमें? श्योरली इजी लगा, मुश्किल लगा? पक्का? श्योरली। क्या बात है, शानदार। क्या बेटा फोटो निकाला? निकालो, चलो फोटो पहले इसका निकालो फोटो, जिनको मांगता है पहले इसका निकालो फोटो। डन हो गया पार्ट वन का फोटो। अब सब पार्ट टू का फोटो। नहीं, एम वाई आगे थ्री में आगे हो जाएगा, चिंता मत, वो होने वाला आगे थ्री में कवर। मेन यहाँ पे दो ये प्रैक्टिकल मेन करने थे। एम वाई ईवा आगे कवर होगा, चिंता मत करो। वैल्यूएशन प्रिंसिपल है ना अपना, उस पर कवर हो जाएगा, डोंट वरी।
आया है new content is added.
Done done. और इसका जो फॉर्मेट है हो गया। चलो बेटा, तो आज के लिए अपन यही पर रुकते। ये सबको समझा क्या जो पढ़ा? अब मुझे बताओ, अभी सबको समझा? ये वैसे समझा क्या जो पहले बोले सर नहीं तो टफ है, अभी कुछ टफ है क्या? रे बेटा इसे तो टाइम देने हर चीज के लिए, क्योंकि बेटा डेप्रीसिएशन हमने नेट मेथड से किया है, ग्रॉस में डेप्रीसिएशन लेस कर नहीं, नहीं लेंगे। यस पक्का शेयर कर, डोंट वरी बेटा। डन। बाकी आज शाम को मिल रहे हैं। सुनो, आज शाम को दो टॉपिक है, सीएम और एफएम। कल जो पढ़ा था ना अपन ने फाइनेंस, कल पढ़ा फाइनेंशियल स्टेटमेंट इंटरप्रिटेशन, उसका थ्योरी है शाम में। और उसके अलावा शाम में एफएम का टॉपिक अपना है कौन सा? पोर्टफोलियो मैनेजमेंट। आज शाम को दो टॉपिक है, सीएम और एफएम दोनों शाम को। ओके चलो बाय।